हे गाइस, माहौल जबरदस्त शानदार। आई होप जिंदगी आपकी मस्त चल रही। मस्त तो क्या चल रही होगी सर, एग्जाम्स चल रहे हैं जिनके भी मई 2023 एग्जाम्स है। सरकार आपकी रिक्वेस्ट पे अमेंडमेंट लेक्चर्स, आपको पता है जिस, जैसे कि इस बार जीएसटी के अंदर मई 23 एग्जाम्स के लिए बहुत सारे अमेंडमेंट थे, अमेंडमेंट लेक्चर भी आपने देखे होंगे सर। पर आपने बोला था सर एक अमेंडमेंट का रिवीजन लेक्चर मिल जाए सर तो, तो जिंदगी में माहौल हो जाएगा सर और सारे अमेंडमेंट हमारे क्विकली फास्ट एंड सर माहौल के साथ कवर हो जाएंगे। तो सरकार दिस लेक्चर मैं स्पेसिफिकली आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं, किसके लिए? अमेंडमेंट्स सर, अमेंडमेंट्स के रिवीजन के लिए बच्चा, सो दैट आपका कम टाइम में, बहुत ही शॉर्ट वक्त में, बहुत ही शॉर्ट वक्त में आपके सारे अमेंडमेंट कवर हो जाए। तो सर मैं क्या करूंगा सर, मैंने समरी बुक में जो भी अमेंडमेंट जहां जहां इंसर्ट किए थे बेटा, वो सारे समरी बुक के अमेंडमेंट नोट्स मैं यहाँ आपके सामने ला रहा हूं बेटा। एंड इनमें सारे अमेंडमेंट का फटाफट एक एक लाइन में सर मैं फटाफट सर आपको बोलते जाऊंगा कि इस अमेंडमेंट का इफेक्ट ये है, ये अमेंडमेंट ये हुआ बेटा, सो दैट आपका फटाफट रिवीजन हो जाए। This is a super fast revision of amendment. आइए सरकार शुरू करते हैं हम। This lecture is specifically for May 2023 exams amendment for sir CA final indirect tax amendment का रिवीजन लेक्चर बचा है। आइए सबसे पहली बात, अच्छा सर्कुलर वगैरह सब कुछ कवर करेंगे हम इसके अंदर, और थोड़ा फास्ट बोलूंगा मैं क्योंकि ये रिवीजन थोड़ा फास्ट होना चाहिए तो ही एग्जाम के लिए इफेक्टिव हो पाएगा, कम टाइम पे आपका पूरा कवर हो पाएगा। सरकार अगर मान लो एम्प्लॉय ने एम्प्लॉयर के लिए कोई काम किया in the capacity of employment, तो ऐसे केस में उसको जो सैलरी मिलता है उस पर जीएसटी नहीं है, वो सप्लाई ही नहीं है, शेड्यूल 3 में कवर होता है sir. At the same time अगर उस एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को क्या दिया बेटा, परक्विजिट प्रोवाइड किए, क्या प्रोवाइड किया बेटा, परक्विजिट, तो परक्विजिट भी एक तरह से सैलरी का पार्ट ही है साहब। It is in the course of employment के लिए जो पैसा दे रहा है वो परक्विजिट की फॉर्म में दे रहा है, जैसे रेंट फ्री अकोमोडेशन वगैरह, तो वो भी सप्लाई के स्कोप में नहीं आएगा, उस, उस अमाउंट पे जीएसटी नहीं लगेगा। सेकंड, अगर आपने कोई लैंड बेचा है बेटा, sale of land neither supply of goods nor supply of service है बेटा, पर अगर आपने लेवलिंग करा के सर ड्रेनेज लाइन वगैरह बिछा के थोड़ा डेवलपमेंट करा के फिर लैंड बेचा है, तो बेचा तो अल्टीमेटली लैंड है ना यार, तो sale of land is neither supply of goods nor supply of service, तो sale of developed land is also neither supply of goods nor supply of service, कोई जीएसटी नहीं लगेगा। हाँ, लैंड का डेवलपमेंट कराने के लिए मैंने आपसे सर्विसेज ली सर, डेवलपमेंट की सर्विसेज ली, आपने जो बिल लिखा होगा सर्विसेज का उस पर जीएसटी लग जाएगा, पर डेवलप्ड लैंड मैंने आपको बेची है, डेवलप्ड लैंड बेचने पे अगेन जीएसटी नहीं लगेगा, that is sale of immovable property, neither supply of goods nor supply of service बच्चों। अच्छा, दारू, दारू बेचने का लाइसेंस मेरे को मिलता है स्टेट गवर्नमेंट से बेटा सर, तो जो लाइसेंस फी है, एप्लीकेशन फी, उस पर जीएसटी नहीं लगेगा, इसको रेट्रोस्पेक्टिवली एप्लीकेबल कर दिया with effect from first January first July 2017 itself बेटा। ठीक है, कोई खास बात नहीं, ये तो पहले भी एग्जाम था, अभी भी एग्जाम था, पर रेट्रोस्पेक्टिवली इसको एग्जाम कर दिया बेटा। आइए सर, फिर रूल नंबर 36 सब रूल नंबर 4, आपको पता है बेटा, अगर कोई क्रेडिट मेरा जीएसटीआर 2B में रिफ्लेक्ट हो रही है सर तो ही मैं क्रेडिट ले पाऊंगा, वरना क्रेडिट नहीं ले पाऊंगा। तो यहाँ पे बस ये input tax credit word missing था तो इन्होंने लिख दिया, कोई खास बात नहीं, कोई अमेंडमेंट नहीं सर एज सच। तो जो भी सप्लायर ने अपना जीएसटीआर 1 या इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी यूज करके इनवॉइसेस फर्निश किए, वो हमारे जीएसटीआर 2B के अंदर, उस वो आईटीसी हमारे जीएसटीआर 2B के अंदर रिफ्लेक्ट होनी चाहिए, तो ये हमको क्रेडिट मिलेगा, वरना क्रेडिट नहीं मिलेगा। Clear? Plus at the same time साथ में एक रूल नंबर, एक सेक्शन नंबर 16 सबसेक्शन 2 क्लोज में बी ए ऐड किया था बेटा। यहां बोला क्या, अगर जो क्रेडिट आपके जीएसटीआर टू बी में रिफ्लेक्ट हो रही है वो अगर रेस्ट्रिक्टेड आईटीसी या इनएलिजिबल आईटीसी के टेबल में आ रही है तो उसका आप क्रेडिट नहीं ले पाएंगे, that is ineligible credit, वो क्रेडिट आप एलिजिबल नहीं हो, restricted ITC can not be availed. Sir यहाँ पे आईटीसी कौन सी आएगी बेटा, मा-, मान लो सप्लायर ने अपना जीएसटीआर वन फाइल कब किया बेटा, हमारा सेक्शन नंबर 16 सब, सब सेक्शन 4 का टाइम लिमिट एक्सपायर हो गया बेटा। 16(4 का टाइम लिमिट था क्या बेटा, सबसीक्वेंट फाइनेंशियल ईयर का थर्टीथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier. Sir तब तक मैं क्रेडिट ले सकता हूं बेटा, पर सप्लायर ने अपना जीएसटीआर वन फाइल ही कब किया साहब, वो थर्टीथ नवंबर निकलने के बाद बेटा, 16(4 का टाइम लिमिट निकलने के बाद। अब वो क्रेडिट हमारे टू बी में आ भी रही है तो भी हम क्रेडिट नहीं ले पाएंगे बेटा, क्योंकि वो रेस्ट्रिक्टेड क्रेडिट के कॉलम में आएगी बेटा। सेकंड एग्जांपल सर, अगर मान लो सप्लायर भी दिल्ली का, प्लेस ऑफ सप्लाई भी दिल्ली, जैसे आप होटल में गए बेटा, आप हो मुंबई महाराष्ट्र से दिल्ली में आपने स्टे किया बेटा किसी होटल में किसी बिजनेस के काम के लिए बेटा। अब होटल वाले ने सीजीएसटी और एसजीएसटी दिल्ली का लगाया हो बेटा, आप रहने वाले, आप जीएसटी में रजिस्टर्ड का हो महाराष्ट्र में, आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। वो क्रेडिट ऑटोमेटिक आएगी बेटा, आपके रेस्ट्रिक्टेड आईटीसी कॉलम में आएगी, एज पर सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 2 क्लोज में बी ए, आपके जीएसटी टू बी में आएगी तो ये, पर रेस्ट्रिक्टेड आईटीसी के कॉलम में आएगी, उसका क्रेडिट आप नहीं ले पाएंगे बच्चे। सर नेक्स्ट सर, फिर हमने कंडीशन एक थी बेटा, सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 2 क्लोज नंबर सी बोलता है क्या, गवर्नमेंट को टैक्स पे हो जाना चाहिए भाई, गवर्नमेंट को टैक्स पे हो गया आप क्रेडिट लो, हमें कोई दिक्कत नहीं, पर गवर्नमेंट को टैक्स पे नहीं हुआ तो आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा। पर सर सेक्शन नंबर 41 को रिप्लेस किया गवर्नमेंट ने, बोल दिया क्या, आप देख सप्लायर ने अपना जीएसटीआर वन फाइल किया, आपके टू बी में आया, आपने क्रेडिट लिया बेटा। अब सप्लायर ने थ्री बी फाइल करके टैक्स पे किया कि नहीं किया, आपको क्या पता बेटा। इसलिए सेक्शन नंबर 41 ने क्या बोला, एक बार आप क्रेडिट ले लो और जो क्रेडिट आपने सेल्फ असेसमेंट बेस पे लिया उसको हम फाइनल क्रेडिट बोलेंगे, उसको प्रोविजनल क्रेडिट नहीं बोलेंगे बेटा। पहले था क्या, आप जो भी क्रेडिट ले रहे हो प्रोविजनल क्रेडिट थी बेटा, अब प्रोविजनल क्रेडिट नाम का वर्ड जीएसटी से हट गया है बेटा, जो भी आप क्रेडिट ले रहे हो वो फाइनल क्रेडिट बेटा। तो सेल्फ असेसमेंट बेस पे जो आपने क्रेडिट लिया वो फाइनल क्रेडिट बेटा। पर अगर सब्सिक्वेंटली ये पता पड़ा कि सप्लायर ने गवर्नमेंट को टैक्स पे नहीं किया, तो ऐसे केस में अब सप्लायर, अब जो रेसिपिएंट है बेटा उसको वो क्रेडिट रिवर्स करनी पड़ेगी, वो भी अलोंग विद इंटरेस्ट। अगर उसने आईटीसी यूज किया होगा तो जब से यूज किया तब से इंटरेस्ट चालू हो जाएगा 18% पर एनम, उसको रिवर्स करना पड़ेगा आईटीसी अलोंग विद इंटरेस्ट बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर। और हाँ, अगर सब्सिक्वेंटली वो सप्लायर गवर्नमेंट को टैक्स पे कर देता है, अपना थ्री बी फाइल कर देता है, टैक्स पे कर देता है, तो ऐसे केस में recipient can re avail the credit. और आपको पता है क्या, री अवेलमेंट के लिए सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 4 का टाइम लिमिट अप्लाई नहीं होता। 10 साल बाद भी अगर उसने पे किया होगा तो you can re avail the credit, कोई दिक्कत वाली बात नहीं साहब। सरकार आइए, फिर क्या था sir, sir second proviso to section number 16 sub section 2 बोलता है क्या, रेसिपिएंट ने सप्लायर को पे कर दिया होना चाहिए विद इन 180 डेज बेटा। पर अगर 180 दिन एक्सपायर हो गए from the date of issue of invoice और रेसिपिएंट ने सप्लायर को पे नहीं किया, तो ऐसे केस में जितना अमाउंट रेसिपिएंट ने सप्लायर को पे नहीं किया as per terms of contract बेटा, if the recipient failed to make payment to the supplier within 180 days, तो जितना प्रोपोर्शनल अमाउंट पे नहीं किया उतना प्रोपोर्शनल आईटीसी क्या करना पड़ेगा सर, उसको रिवर्स करना पड़ेगा। किस दिन, सर जिस महीने में वो 180 दिन एक्सपायर हो रहे हैं उस महीने का जब वो जीएसटी थ्री बी फाइल करेगा सर, उस महीने में उसको क्या करना पड़ेगा, टैक्स पे करना पड़ेगा, वो भी अलोंग विद इंटरेस्ट अगर उसने आईटीसी यूज कर लिया था तो बेटा। क्लियर? जिस महीने में 180 दिन एक्सपायर हो रहा है from the date of issue of invoice, उस महीने के थ्री बी में उसको लायबिलिटी ऐड करनी पड़ेगी बेटा। Clear? And interest will be payable at the rate of 18% per annum. कब से बेटा? जिस दिन से उसने क्रेडिट यूज करी होगी बेटा वहां से। कब तक? जब तक वो गवर्नमेंट को पे नहीं करता तब तक का उसको इंटरेस्ट पे करना, करना पड़ेगा 18% पर एनम बेटा। पर सब्सिक्वेंटली अगर रेसिपिएंट सप्लायर को पे कर देता है then he can reavail the credit, पर ये जो इंटरेस्ट पे करेगा इसका कुछ ना हो पाएगा बच्चों। सरकार आइए सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 4 का टाइम लिमिट बेटा। सर पहले था क्या <clears throat> सितंबर महीने की ड्यू डेट बेटा, रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट, अब हो गया क्या बेटा? सर ध्यान से सुनना बेटा, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ये पांच जगह चेंज हुआ, मैं यही पे बता रहा हूं बच्चा आपको। Sir section number 16, section number 16 sub section 4 ये क्या बोलता है सर? एक मिनट सुनना बेटा ध्यान से, एक second. Okay sir, section number 16 sub section 4 में क्या लिखा बेटा कि अगर कोई इनवॉइस या डेबिट नोट के बेस पे आपको क्रेडिट लेना है तो कब तक आप क्रेडिट ले सकते हो बेटा? सर जिस फाइनेंशियल ईयर में आपने वो टैक्स इनवॉइस या डेबिट नोट आपके पास आया है बेटा, वो फाइनेंशियल में उस महीने में या उसके बाद तो आप क्रेडिट ले सकते हो, पर मैक्सिमम कब तक बेटा? फाइनेंशियल खत्म होने के बाद थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier तक आप क्रेडिट ले पाएंगे, उसके बाद आप क्रेडिट नहीं ले पाएंगे, अवेल ही नहीं कर पाएंगे। अवेल नहीं कर पाए तो यूज करना, रिवर्स करना, यूज करना, रिफंड करना, वो तो बात ही नहीं आएगी सर। सर यूज करने का कोई टाइम लिमिट नहीं है सर, अवेलमेंट का टाइम लिमिट है। अच्छा सुना बेटा, थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier. Thirtieth November का मतलब क्या है? नवंबर महीने का रिटर्न नहीं सर। सर थर्टीएथ नवंबर का मतलब क्या बेटा? अक्टूबर महीने का रिटर्न मैक्सिमम बेटा। सर मान लो सितंबर का रिटर्न, अक्टूबर का रिटर्न आप फाइल करने में लेट हो गए, पर सर कब तक? 30 नवंबर या उससे पहले पहले फाइल कर दिया अगर आपने, तो सर आप क्रेडिट ले पाएंगे। कुल मिला के जो भी रिटर्न आपने 30 नवंबर तक फाइल किया है बेटा, 30 नवंबर डेट फिक्स है बेटा, जो भी रिटर्न आपने 30 नवंबर तक फाइल कर दिया उसमें जो क्रेडिट ले ली वो ले ली बेटा, वरना पिछले फाइनेंशियल ईयर के बाद का क्रेडिट उस 30 नवंबर के बाद नहीं ले पाएंगे। 30 नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier, उसके बाद क्रेडिट ना हो पाएगा बच्चों। क्लियर? अच्छा सुनो, ये पांच जगह सेम चेंज हुआ बेटा, मैं तुम्हें बताता हूं। पहले यहाँ पे क्या था बेटा, सितंबर महीने की रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट या actual filing of annual return whichever is earlier, जिसको हटा के क्या कर दिया बेटा सर, सितंबर की रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट हटा के 30 नवंबर कर दिया बच्चों। अब सुनना बच्चों ध्यान से, सर ये कहां का चेंज हुआ है? क्रेडिट नोट इश्यू करने का टाइम लिमिट बेटा। सर क्रेडिट नोट इश्यू कब तक कर सकते हैं बच्चा आप? सेम पॉइंट था बेटा, सितंबर महीने की ड्यू डेट बेटा हटाया और क्या लिख दिया बेटा, थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier. Sir electronic commerce operator को सर उसने जो स्टेटमेंट फाइल किया जीएसटीआर 8, उसमें कोई गलती हो गई, मिस्टेक रेक्टिफाई करनी कब तक कर सकता है बच्चा? सर सेम थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual statement whichever is earlier. Sir आपसे जीएसटीआर 1 फाइल करने में गलती हो गई, रेक्टिफाई करना कब तक कर सकते हो बच्चा? सेम थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier. Sir आपसे जीएसटीआर 3B या रिटर्न फाइल करने में गलती हो गई, कब तक रेक्टिफाई कर सकते हो? सेम थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier. ये पांच जगह चेंज हुआ, पांचों खत्म होता है अब। अच्छा एक बात और, रूल नंबर 42 याद करो, प्रोपोर्शनेट क्रेडिट रिवर्स करना पड़ता है sir. Common input, common input service का, सर्विस काम आया किसके लिए, टैक्सेबल और एग्जाम दोनों के लिए बेटा। तो ऐसे केस में क्या होगा मालिक, सर आपको प्रोपोर्शनेट क्रेडिट मिलेगा, प्रोपोर्शनेट रिवर्स करना पड़ेगा बेटा। सर अब यहाँ पे जो आप प्रोपोर्शनेट रिवर्सल करते हो ये मंथली टर्नओवर के हिसाब से करते हो बेटा, पर फाइनेंशियल खत्म होने के बाद एनुअल टर्नओवर के बेस पे आपको वापस से रिकैलकुलेट करना पड़ता है। पर वो रिकैलकुलेट करके आप जो एडजस्टमेंट करेंगे वो सितंबर महीने के रिटर्न जो फाइल करेंगे उस महीने में या उससे पहले पहले कर देना, उसके बाद ना हो पाएगा। ये वहां पे अभी भी सितंबर है बेटा, वहां पे थर्टी नवंबर नहीं है, और वहां पे actual filing of annual return whichever is earlier, ये वर्ड्स न थे न है बेटा। मतलब रूल नंबर 42 में अभी भी सितंबर मंथ था, अभी भी सितंबर महीना ही है बेटा। पहले भी सितंबर महीना था, महीना था, वहां पे भी सितंबर है अभी भी बेटा। क्लियर? वहां पे सितंबर, बाकी हर जगह थर्टी नवंबर हो गया जो रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट थी बेटा उसकी जगह पे बेटा। क्लियर? डन। आइए बच्चों सर अगली बात करते हैं हम क्या, ये था हमारा सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 4 का अमेंडमेंट और रिलेवेंट जो मैंने बातें करी वो। सर अब दो सर्कुलर और इशू है बेटा। सर हमने पढ़ा था क्या block credit section number 17 sub section 5। अब सेक्शन नंबर 17 सब सेक्शन 5 ब्लॉक क्रेडिट में हमने पढ़ा क्या sir, 17 sub section 5 clause number B, food and beverages, याद है मेंबरशिप ऑफ क्लब और हेल्थ और fitness centre, travel benefit extended to employees on vacation. Sir इनका क्रेडिट नहीं मिलता, पर अगर आपने किसी लोन ने ऑब्लिगेटरी किया हुआ है और उस लोन ने ऑब्लिगेटरी जो किया हुआ है उसकी वजह से अगर आपने ये सर्विसेज परचेज करी है, ये गुड्स परचेज किए, तो आपको क्रेडिट मिल जाएगा। तो सर ये जो एक्सेप्शन है बेटा ये केवल इसके लिए एप्लीकेबल है या तीनों पॉइंट के लिए एप्लीकेबल है? तो सर इस सर्कुलर ने अगेन हमने जो पढ़ा था तभी हमने बात करी थी, ये तीनों पे एप्लीकेबल है। इस सर्कुलर ने भी बोल दिया क्या, हाँ भाई साहब, हाँ सर ये तीनों पॉइंट के लिए एप्लीकेबल है। मतलब अगर आपने किसी क्लब का मेंबरशिप लिया which is obligatory by any law, तो सर आपको उस मेंबरशिप पे जो जीएसटी पे किया उसका क्रेडिट मिल जाएगा बेटा। सर आपने अपने एम्प्लॉय को घूमने फिरने भेजा which is obligatory by the law, तो ऐसे केस में घूमने फिरने के अमाउंट पे जो जीएसटी पे किया उसका क्रेडिट मिल जाएगा, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है बेटा। क्लियर? आइए सेम वे सर हमने पढ़ा था क्या, मोटर व्हीकल, वेसल या एयरक्राफ्ट अगर आपने लीज पे लिया है, रेंट पे लिया है, लाइसेंस पे लिया है, सर लीजिंग, रेंटिंग और sir hiring of motor vehicle, vessel, aircraft credit नहीं मिलता बेटा। तो इस सर्कुलर ने पूछा क्या, क्या दूसरे गुड्स अगर लीज पे लिए, मैंने अपने बिल्डिंग, अपने ऑफिस के लिए, फैक्ट्री के लिए कोई मशीन रेंट पे ली है, क्या उसका क्रेडिट भी नहीं मिलेगा? अरे भाई सर्कुलर ने क्लेरिफाई किया कि केवल वो वेसल, एयरक्राफ्ट या व्हीकल जिनका क्रेडिट नहीं मिलता है। क्लियर? सर अगर मैंने वेसल, व्हीकल या एयरक्राफ्ट परचेज किए होते और मैं क्रेडिट के लिए एलिजिबल नहीं था, तो मैंने अगर वो वेसल, व्हीकल, एयरक्राफ्ट लीज पे लिया है, रेंट पे लिया है, हायरिंग पे लिया, तो उसके रेंट पे जो जीएसटी पे किया उसका भी क्रेडिट नहीं मिलेगा बेटा। हाँ है ना भाई? तो सर सिंपली ये कहा हुआ है कि आपको ये लीजिंग वाला पॉइंट जो वो केवल इनके लिए ही बेटा, दूसरी गुड्स अगर लीज पे लिए, बिजनेस के लिए क्रेडिट मिलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं बेटा। सरकार नेक्स्ट पॉइंट आता है क्या, रूल नंबर 42 43 में बेटा हमने पढ़ा था क्या सर, अगर आपने ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट बेची है बेटा, क्या बेची है आपने बेटा, ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट बेची है बेटा, तो ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट को बेचने पे जीएसटी क्या है, एग्जेम्प्ट, जीएसटी पे करने की जरूरत नहीं, पर फिर भी इसको एग्जेम्प्ट टर्नओवर में इंक्लूड नहीं करना, इसको किसमें इंक्लूड करना बेटा, टैक्सेबल टर्नओवर में इंक्लूड करना बेटा। क्लियर सर? जैसे हमने इंटरेस्ट, अगर आपने मान लो लोन दिया, एडवांस दिया, डिपॉजिट दिया, आपको इंटरेस्ट की इनकम आई, इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट है, फिर भी एग्जाम में इंक्लूड नहीं करना, टोटल टर्नओवर में इंक्लूड करना है। Same way duty, duty credit scrip अगर आपने बेची है तो उसको एग्जाम में इंक्लूड नहीं करना, टैक्सेबल आपको टोटल टर्नओवर में इंक्लूड करना बेटा। क्लियर? डन। सरकार ऑल दो एग्जाम तो फिर भी एग्जाम में इंक्लूड नहीं करेंगे। आइए सरकार कंपोजिशन स्कीम का अमेंडमेंट पढ़ लेते बेटा। सर कंपोजिशन स्कीम में बोला था क्या, ये आठ गुड्स के अगर आप मैन्युफैक्चरर हो तो आप कंपोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं हो। सर वहां पे था क्या, fly ash aggregates with 90% और मोर फ्लाई ऐश कंटेंट। सर अमेंडमेंट कर दिया और बोल दिया क्या, अगर 90% और मोर फ्लाई ऐश कंटेंट हो या ना हो, अगर आप फ्लाई ऐश एग्रीगेट के मैन्युफैक्चरर हो, कंपोजिशन स्कीम से बाहर। सर ये गुड्स का composition scheme, same point services के अगर आप कंपोजिशन स्कीम में हो, वहां पे भी लिख दिया क्या, अगर आप फ्लाई ऐश एग्रीगेट के मैन्युफैक्चरर हो, भले 90% और मोर फ्लाई ऐश कंटेंट हो या ना हो, आप कंपोजिशन स्कीम से बाहर। आइए बच्चों reverse charge mechanism GTA. Sir GTA service में बड़ा सुंदर अमेंडमेंट हुआ है। सुंदर अमेंडमेंट ये हुआ बेटा कि जीटीए के केस में पहले क्या था वो छोड़ो बेटा, सर मैं सिंपल से बता रहा हूं कि जीटीए के केस में अगर रेसिपिएंट इन सेवन स्पेसिफाइड पर्सन में से कोई एक है तो ही जीएसटी लगेगा, वरना जीएसटी एग्जाम बेटा। क्लियर? वो तो पहले भी था, अभी भी बेटा। अब सुन, अगर रेसिपिएंट जो पर्सन फ्रेट पे कर रहा है या फ्रेट पे करने के लिए लायबल है वो इन सेवन स्पेसिफाइड कैटेगरी ऑफ पर्सन में से कोई एक है तो जीएसटी लगेगा। अब जीएसटी कौन पे करेगा? By default reverse charge mechanism में रेसिपिएंट टैक्स पे करेगा और रेट ऑफ टैक्स है फाइव परसेंट बेटा। क्लियर? हटा सर। पर जीटीए को ऑप्शन दे दिया, ऑप्शन देके बोल दिया क्या, जीटीए चाहे तो अपना जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराए और वो चाहे तो फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करने वाला ऑप्शन ले। क्लियर? और अगर उसने फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म वाला ऑप्शन लिया तो उसको अपने बिल पे डिक्लेरेशन देना पड़ेगा कि साहब, डिक्लेरेशन क्या देना पड़ेगा बेटा, कि सर आई और we have taken registration under GST act and have exercised the option to pay tax on services of GTA in relation to transport of goods supplied during the financial year blah blah blah, जो भी फाइनेंशियल ईयर 23-24 अंडर फॉरवर्ड चार्ज बेटा। मतलब वो फाइनेंशियल बिगनिंग पे ऑप्शन ले सकता है फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करने का, और उसने अगर फॉरवर्ड चार्ज का ऑप्शन लिया है तो बिल पे टैक्स लगाएगा और बिल पे टैक्स लगा के कस्टमर से टैक्स लेगा, पर बिल पे डिक्लेरेशन देना पड़ेगा उसको क्या कि मैंने इस साल में फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में टैक्स पे करने वाला ऑप्शन लिया, मैंने अपना जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करा रखा भाई साहब, एंड वो बिल पे टैक्स लगा के आपसे लेगा बेटा। पर ऐसे केस में जीटी को दो ऑप्शन है बेटा, रेट ऑफ टैक्स के दो ऑप्शन जीटी के पास भी बेटा, फाइव परसेंट भी ट्वेल्व परसेंट भी बेटा। अगर उसने ट्वेल्व परसेंट वाला ऑप्शन लिया तो फॉरवर्ड चार्ज में जब, जब वो टैक्स पे करेगा, उसने उस सर्विस को प्रोवाइड करने के लिए जो भी ट्रक, जो भी इनपुट इनपुट सर्विस परचेज किया, सबका क्रेडिट उसको मिल जाएगा। पर उसने अगर जीटी ने फाइव परसेंट टैक्स पे करने वाला ऑप्शन लिया तो फाइव परसेंट टैक्स बिल पे चार्ज करके आपसे लेगा, पर वो टैक्स पे करने के लिए उसको कोई आईटीसी नहीं मिलेगा। क्लियर? डन। फिर सर आपको पता है सर डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की सर सारी सर्विस पे क्या कर दिया बेटा, एक अलग से मैकेनिज्म दे दिया टैक्सेबिलिटी का। सर यहाँ पे रिवर्स चार्ज में सर ये वर्ड्स काम आ रहे थे, speed post, express parcel post, इसको रिमूव किया बेटा, इसका कोई इंप्लीकेशन रिवर्स चार्ज में नहीं है सर।
क्लियर कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की सर्विस पे वैसे भी फॉरवर्ड चार्ज है, रिवर्स चार्ज पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं सर। सर पर अगर अपने घर किराए पे लिया रहने के लिए बेटा, ध्यान देना बेटा, हम मेगा एग्जामिनेशन पढ़ेंगे क्या, घर किराए पे लिया रहने के लिए, तो सर उसके अमाउंट पे रेंट पे जीएसटी एग्जाम था। पर अगर आपने घर किराए पे दिया रहने के लिए किसको, रजिस्टर्ड पर्सन को, और रजिस्टर्ड पर्सन ने अपने बिजनेस का वो खर्चा क्लेम किया है, अपने एम्प्लॉय डायरेक्टर या खुद के लिए रहने के लिए उसने घर लिया है, पर उसको अपने बिजनेस में एक्सपेंस क्लेम किया है, तो रेंट पे करने वाला कौन, business entity who is registered under GST. Clear? तो ऐसे केस में जीएसटी लगेगा। और खास बात, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। और वो जो बिजनेस एंटिटी है जो जीएसटी में रजिस्टर्ड है, any person who is registered in GST, sir वापस सुनना सर, घर किराए पे दिया रहने के लिए किसको, रजिस्टर्ड पर्सन को, तो ऐसे केस में रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में रजिस्टर्ड पर्सन टैक्स पे करेगा, अब भले सप्लायर कोई भी पर्सन उसे कंसर्न नहीं है। आई रिपीट, घर किराए पे दिया रहने के लिए अनरजिस्टर्ड पर्सन को जीएसटी एग्जेम्प्ट, घर किराए पे दिया रहने के लिए किसको, रजिस्टर्ड पर्सन को, रजिस्टर्ड पर्सन ने अपने बिजनेस में वो खर्चा क्लेम किया है। क्लियर? भले खुद के रहने के लिए लिया है घर उसने, डायरेक्टर के लिए, एम्प्लॉय के लिए, टैक्स लगेगा और रिवर्स चार्ज में लगेगा, और रेसिपिएंट टैक्स पे करेगा, जो रजिस्टर्ड पर्सन वो टैक्स पे करेगा, भले सप्लायर जीएसटी में रजिस्टर्ड हो ना हो उसे कंसर्न नहीं है, रेसिपिएंट अगर रजिस्टर्ड तो वो टैक्स पे करेगा रिवर्स चार्ज में बेटा। भारत माता की जय। Then sir renting of motor vehicle बेटा, सर हमने पढ़ा है क्या, अगर ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर वाला व्हीकल मैंने रेंट पे लिया है बेटा, sir service supplier other than body corporate और रेसिपिएंट अगर बॉडी कॉर्पोरेट है बेटा, सर्विस सप्लायर अगर अदर देन बॉडी कॉर्पोरेट है और रेसिपिएंट कौन है बेटा, बॉडी कॉर्पोरेट बेटा, और सप्लायर ने फाइव परसेंट टैक्स पे वाला ऑप्शन लिया बेटा, ट्वेल्व परसेंट टैक्स पे करने वाला ऑप्शन अगर लिया होता तो फॉरवर्ड चार्ज हमेशा होता बेटा। इसमें कोई अमेंडमेंट नहीं, बता रहा हूं रिवाइज करने के लिए, क्योंकि सर्कुलर समझाऊंगा मैं आपको बेटा। सर अगर renting of, renting of motor vehicle service sir which is design to transport passengers, अगर उसने सप्लायर ऑफ सर्विस ने ट्वेल्व परसेंट टैक्स पे करने वाला ऑप्शन लिया तो फॉरवर्ड चार्ज है बेटा, फाइव परसेंट वाला ऑप्शन लिया तो ऐसे केस में अगर supplier other than body corporate और रेसिपिएंट अगर बॉडी कॉर्पोरेट है तो रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में किसको पे टैक्स पे करना पड़ेगा, बॉडी कॉर्पोरेट को टैक्स पे करना पड़ेगा। पर रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल के केस में ना यार, मान लो मैंने अपने एम्प्लॉइज को बोला कि तुम जब मॉर्निंग इवनिंग में आते हो बेटा, अगर मैंने बस रेंट पे ले ली बेटा उनके लिए, तो, तो वो रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल हो गया बेटा। सप्लायर अगर other than body corporate, recipient body corporate, उसने फाइव परसेंट टैक्स वाला ऑप्शन नहीं लिया, फाइव परसेंट टैक्स वाला ऑप्शन लिया, तो ऐसे केस में मेरे को टैक्स पे करना बेटा। हाँ है ना भाई, ठीक सर। कुल मिला के ट्वेल्व परसेंट टैक्स पे नहीं कर रहा है, रिवर्स चार्ज में मेरे को टैक्स पे करना है रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल पे बेटा। अच्छा सेकंड बात, पर मैंने अपने एम्प्लॉय को बोला होता तुम मॉर्निंग इवनिंग में आते जाते हो बेटा, तुम बस का जो टिकट है वो टिकट तुम ले लेना साहब, और जितना तुम्हारा बस का टिकट लग रहा है वो मेरे से रीइंबर्समेंट ले लेना साहब। या मैंने डायरेक्ट बस ऑपरेटर को बोल दिया क्या तुम्हारा जो भी टिकट का अमाउंट होगा वो मैं पे करूंगा साहब। अब टिकट का अमाउंट अगर मैं पे कर रहा हूं तो क्या मैंने बस का बस हायर पे ले लिया क्या? नहीं सर। हायरिंग में और ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर में क्या फर्क है? हायरिंग अगर कर रहे हो आप तो ऐसे केस में खुद के कंट्रोल में वो बस है बेटा, वो मोटर व्हीकल आपके कंट्रोल में है, आपके हिसाब से चलेगी सर, आपके शेड्यूल के हिसाब से, आपके टाइमिंग के हिसाब से चलेगी। तो ऐसे केस में होता है कि हायरिंग ऑफ मोटर व्हीकल पर अगर आपने केवल टिकट लिया है बेटा, you are just providing transport of passenger service, और ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर सर्विस आप भले ही बॉडी कॉर्पोरेट दो, किसको भी दो बेटा, रिवर्स चार्ज नहीं है, वहां फॉरवर्ड चार्ज लगेगा बच्चों। भारत माता की जय। सर नेक्स्ट, ये जीटीए वाला पॉइंट मैं आपको समझा चुका हूं, इसको मैंने बड़े सुंदर चार्ट फॉर्म में बता रखा बेटा ये आपको यहाँ पे। आइए बच्चों सर मेगा एग्जेम्पशन लिस्ट, इसके अमेंडमेंट पढ़ लेते हैं। सर हेल्थ केयर सर्विस पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है। हेल्थ केयर के अंदर अगर कोई पेशेंट हॉस्पिटल में एडमिटेड है तो वो भी रूम रेंट जो होता है बेटा, वो भी हेल्थ केयर सर्विस के स्कोप में ही आता है। पर अगर रूम रेंट का अमाउंट एक्सीडिंग रुपीज फाइव थाउजेंड बेटा, कितना है बेटा, exceeding rupees five thousand per day है, तो ऐसे केस में उस रूम रेंट के अमाउंट पे, रूम रेंट वाले अमाउंट पे जीएसटी लग जाएगा बच्चों। पर अगर कोई पेशेंट आईसीयू में एडमिटेड है, सीसीयू मतलब कार्डियक केयर यूनिट बेटा, या आईसीसीयू में एडमिटेड है, या बच्चों के लिए जो एनआईसीयू होता है वहां अगर कोई पेशेंट एडमिटेड है, वहां पर डे रेंट पचास हजार भी है, कितना भी बेटा, उस पर जीएसटी एग्जाम रहेगा बेटा, क्योंकि वहां स्पेशल केयर रिक्वायर्ड होती है बेटा। क्लियर डन। ये वो रेंट के लिए था बेटा जो मैंने पढ़ाया आपको बेटा। देन सर अगर प्रेगनेंसी में कोई इश्यू आता है तो आईवीएफ का जो प्रोसीजर होता है जिसके थ्रू प्रेगनेंसी की जाती है बेटा, आईवीएफ सेंटर जो आपसे चार्जेस ले रहे हैं वो भी हेल्थ केयर सर्विस के स्कोप में आएंगे। सर्कुलर ने क्लेरिफाई किया कि वो भी हेल्थ केयर सर्विस है और ऐसे केस में जीएसटी नहीं लगेगा। Clear sir. Common biomedical waste treatment plant और फैसिलिटी की सर्विस पर टैक्स लगा दिया है सर। कॉर्ड ब्लड बैंक, जब बच्चा पैदा होता है मां के पेट से, उसके जो कॉर्ड कनेक्ट होती है मां के पेट से बेटा, वो जो कॉर्ड ब्लड होता है बेटा उसके अंदर सर, उस कॉर्ड ब्लड के स्टोरेज के लिए चार्जेस जो लेते थे बेटा कॉर्ड ब्लड बैंक वाले, अब उस पर जीएसटी लग जाएगा बच्चों। सर टैक्स लग गया उस पर बेटा। देन सर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को आपने वेयर हाउस में स्टोर करवाया बेटा, सर वेयर हाउसिंग चार्ज पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है बेटा, पहले भी एग्जेम्प्ट था अभी भी है बेटा, पर उस वेयर हाउस में अगर आपने फ्यूमिगेशन कराया बेटा तो ऐसे केस में टैक्स लग जाएगा बच्चों, जीएसटी एग्जेम्पशन विड्रॉ हो गया। पर हाँ, एग्रीकल्चरल फार्म पे आपने फ्यूमिगेशन कराया बेटा, एग्रीकल्चरल फार्म पे अगर आपने फ्यूमिगेशन कराया तो उस पर जीएसटी पहले भी एग्जेम्प्ट था, अभी भी एग्जेम्प्ट है बेटा। Warehouse of the agriculture produce में अगर आपने फ्यूमिगेशन कराया तो टैक्स पहले एग्जेम्प्ट था, अब टैक्स लग गया है बच्चों। फिर सर वेयर हाउसिंग और storage of cereals, pulses, fruits and vegetables exempt है बेटा। अच्छा, राइस के लिए अलग से एग्जेम्पशन दे रखा है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के स्टोरेज पे अलग से एग्जेम्पशन दे रखा है, पर nuts, spices, copra, sugar cane sir, tendu leaves, coffee leaves, ये जो जितने भी प्रोसेस्ड फूड थे बेटा, इन सब के स्टोरेज वेयर हाउसिंग चार्ज पे जीएसटी लगा दिया सरकार। देन कसाई, कसाई बेटा याद है, स्लॉटरिंग हाउस, स्लॉटरिंग हाउस पे जीएसटी लगा दिया। Services of slaughtering of animals is now taxable. सरकार पूरा ध्यान इधर रखना बेटा, क्योंकि ये थोड़ा फास्ट एंड फ्यूरियस हो रहा है बेटा। क्यों? क्योंकि रिवीजन हो पाएगा तभी आपका फास्ट कम टाइम में बेटा, ध्यान से पढ़ना। सर एजुकेशन रिलेटेड सर्विसेज हमने पढ़ा क्या, services provided by educational institution to its student, faculty, staff exempt बेटा। सर अब अगर मान लो कोई एलिजिबिलिटी टेस्ट है बेटा, आपको किसी कॉलेज में एडमिशन लेना है, उसके लिए कोई एलिजिबिलिटी टेस्ट है बेटा, उसके लिए कोई एंट्रेंस फी है बेटा, तो सर उस टेस्ट के लिए कोई, कोई फीस चार्ज कर रहा है या एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए कोई फी चार्ज हो रहा है बेटा, तो ऐसे केस में इस सर्कुलर ने अगेन वापस क्लेरिफाई किया क्या sir, entrance application fee for entrance और fee charge from prospective student for issuance of eligibility certificate, to them in the process of their entrance और एडमिशन, ये सब एग्जेम्प्ट रहेगा। अच्छा मान लो किसी स्टूडेंट को स्कूल से निकाल दिया बेटा, सर माइग्रेशन सर्टिफिकेट बेटा, हाँ है ना भाई सर, तो एक्स स्टूडेंट से माइग्रेशन सर्टिफिकेट के लिए कोई अगर मान लो चार्जेस लिए तो उस पर भी जीएसटी एग्जेम्प्ट है बेटा सरकार। नेक्स्ट, अगर आप डांस सीखने गए, आर्ट और म्यूजिक की सर्विसेज सीखने गए बेटा, हाँ है ना भाई, recreational activities relating to arts और कल्चर अगर आप सीख रहे हो तो वो कोचिंग अगर किसी इंडिविजुअल ने प्रोवाइड करी तो ही जीएसटी एग्जेम्प्ट है बेटा, अदर देन इंडिविजुअल ने प्रोवाइड करी तो टैक्स लग जाएगा। बच्चों पहले ऐसा था कि आर्ट और कल्चर की सर्विस कोई भी प्रोवाइड करे बेटा, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज डांस वगैरह सीखने जा रहे हो बेटा, किसने भी प्रोवाइड किया, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो, पार्टनरशिप फर्म हो, कोई भी हो, पहले जीएसटी एग्जेम्प्ट था बेटा। पर अब सर ध्यान देना बच्चों, केवल और केवल, क्या बोला बेटा, केवल और केवल इंडिविजुअल ने अगर ये सर्विसेज प्रोवाइड करी है, क्या डांस सिखाया है, recreational activities relating to arts और कल्चर अगर उसने ट्रेनिंग प्रोवाइड करी बेटा तो जीएसटी एग्जेम्प्ट है, अदरवाइज जीएसटी एग्जेम्प्ट नहीं है। कोई <clears throat> कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, पार्टनरशिप हमने अगर डांस सीखा तो टैक्स लग जाएगा। अच्छा स्पोर्ट्स सीखने गए तो स्पोर्ट्स और चैरिटेबल एंटिटीज ने अगर सिखाया आपको तो ही टैक्स एग्जेम्प्ट था, ये तो पहले भी था अभी भी है बेटा, क्लियर। तो अगर आप recreational activities relating to arts और कल्चर अगर आप सीख रहे हो तो सर ऐसे केस में अगर इंडिविजुअल ने सर्विसेज दी तो टैक्स एग्जेम्प्ट है बेटा, स्पोर्ट्स सीखने गए चैरिटेबल एंटिटी ने सर्विसेज दी तो एग्जेम्प्ट है, अदरवाइज टैक्स लग जाए, टैक्स लग जाएगा बच्चों, क्लियर। आइए बच्चों सर एक बार पहले पॉइंट नंबर फाइव पढ़ना जिसमें अमेंडमेंट नहीं था, फिर फाइव समझ में आएगा बच्चा आपको। सर टूर ऑपरेटर, सर ध्यान देना बेटा, सर टूर ऑपरेटर बेटा, पॉइंट ये मेरा, एक मिनट पॉज करना, एक मिनट। <clears throat> ओके सर सुनना बात को ध्यान से, अगर टूर ऑपरेटर आपने और हमने पढ़ा हुआ है क्या, services provided by tour operator to a foreign tourist in relation to tour which is conducted wholly outside India तो टैक्स एग्जेम्प्ट बेटा। पर अगर सर उसी टूर ऑपरेटर ने मान लो sir make my trip dot com India का टूर ऑपरेटर बेटा, इसने फॉरेन टूरिस्ट को टूर ऑपरेटर की सर्विसेज दी बेटा, पर सर ये partly in India partly outside India रहा बेटा, अगर पूरा ही टूर आउटसाइड इंडिया होता तो टैक्स एग्जेम्प्ट बेटा। पर सर मान लो कोई टूरिस्ट है पांच दिन जा रहा है सिंगापुर और छह दिन आ रहा है कहां, इंडिया बेटा, तो जितने नंबर ऑफ डेज प्रोपोर्शन वो आउट ऑफ इंडिया रहा है सर उतना प्रोपोर्शन एग्जेम्पशन मिलना चाहिए ना यार। तो उसके लिए पॉइंट आया और बोल दिया क्या, गवर्नमेंट ने बोल दिया क्या, अगर partly in India partly outside India है और टूर ऑपरेटर ने सर्विस दी किसको, फॉरेन टूरिस्ट को, तो सर प्रोपोर्शनेटली उसको एग्जेम्पशन मिलेगा नंबर ऑफ डेज के हिसाब से बेटा, कितने नंबर ऑफ डेज वो बाहर रहा बेटा, क्लियर। फाइव डेज बाहर रहा divide by total tour number of days कितने थे बेटा, बेटा इलेवन डेज, तो five divide by eleven into tour का वैल्यू तो मान लो ग्यारह लाख रुपए, तो पांच लाख रुपए अमाउंट आया, क्लियर। ये जो अमाउंट आया वो या fifty percent of value of the entire tour whichever is lower, इतना मैक्सिमम एग्जेम्पशन उसको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं अगर partly in India partly outside India है तो बेटा। पर सर यहाँ पे नंबर ऑफ डेज काउंट करना बेटा, पर सर अगर मान लो ट्वेल्व आवर्स और मोर देन ट्वेल्व आवर्स स्टे है कहीं तो उसको वन पूरा डे मानना बेटा, पर अगर लेस देन ट्वेल्व आवर्स का स्टे है तो उसको हाफ डे मानना बेटा। मान लो इंडिया में था वो कितने दिन के लिए बेटा, फाइव डेज और फोर आवर्स, तो फाइव पॉइंट फाइव डेज मानेंगे इंडिया में बेटा, और सिंगापुर पांच दिन था बेटा वो, तो पांच दिन सिंगापुर के, फाइव पॉइंट फाइव डेज इंडिया के, तो टोटल नंबर ऑफ डेज हो गए कितने, टेन पॉइंट फाइव डेज बेटा। तो five divide by ten point five into जो टूर की वैल्यू होगी वो अमाउंट या fifty percent of the value of the tour whichever is lower, इतना एग्जेम्पशन मिलेगा बेटा उसको, क्लियर डन। आइए बच्चों सर फिर अगर FIFA under 17 women's world cup 2020 जब भी रीशेड्यूल होगा बेटा, उसके अगर आपने एंट्री टिकट लिया तो जीएसटी नहीं लगेगा बेटा, कोई खास बात नहीं sir. Then transport related services में एक सर्कुलर था बड़ा शानदार सर, जैसे आप sir public transport in a vessel between places located in India, अगर आप ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर की सर्विस दे रहे हो तो जीएसटी एग्जेम्प्ट बेटा। अब इसने बोला क्या, जो मैंने आपके लेक्चर में एग्जांपल दिया था बेटा, प्राइवेट फेरी बेटा, जैसे अंडमान निकोबार एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड जा रहे हो बेटा आप, या मुंबई गेटवे ऑफ इंडिया से आप सर <clears throat> अलीबाग जा रहे हो बेटा, तो ये जो प्राइवेट फेरी चलती है फॉर ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर्स, तो वो सब यहाँ पे एग्जेम्पशन कवर है, उस पर टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। पर सर मान लो कोई क्रूज चल रहा है सर, पार्टी शार्टी माहौल एकदम, बॉम्बे टू गोवा जा रहे हो बेटा आप सर, शिकारा वगैरह वगैरह बेटा सर, कश्मीर वगैरह में चलता ना शिकारा बेटा, क्लियर सर? हाँ सर, एग्जाम एक बार दे दो फिर सब जाना बेटा आप, कोई दिक्कत नहीं है सर। तो सर ऐसे केस में दो हजार not meant primarily for transport of passengers, वो प्रीडोमिनेंटली फॉर टूरिज्म पर्पज है, तो ऐसे केस में वहां जीएसटी लगेगा बेटा। पर ये प्राइवेट फेरीज भले ही प्राइवेटली ओन्ड पर्सन की बेटा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मतलब ये नहीं कि गवर्नमेंट ओन होना चाहिए बेटा, भले ही प्राइवेट पर्सन का कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, if it is not predominantly for tourism purpose तो जीएसटी एग्जेम्प्ट रहेगा बेटा। क्लियर डन। फिर सर याद है वो 9 प्लेसेस, 7 सिस्टर्स और, और एक ब्रदर सिक्किम और एक डोकरा बागडोगरा, वहां बाय फ्लाइट गए या बाय फ्लाइट आए तो टिकट पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है अभी भी है बेटा, पर केवल इकोनॉमिक क्लास में अगर आप ट्रैवल करो तो टैक्स एग्जेम्प्ट है, अदर देन इकोनॉमिक क्लास में गए तो टैक्स लग जाएगा बच्चों। सर फिर सरकार यहाँ पे एक सर्कुलर दिया, बोला क्या सर आपने अगर ट्रांसपोर्ट ऑफ पैसेंजर की सर्विस दी नॉन एसी कॉन्ट्रैक्ट कैरेज में या स्टेज कैरेज में तो टैक्स एग्जेम्प्ट है ना यार। आपने बस की बस हायर कर ली बच्चे, जैसे आपके एम्प्लॉइज को मॉर्निंग में और इवनिंग में लाना ले जाना बेटा, आपने बस वाले से कॉन्टेक्ट लिया 3 घंटे मॉर्निंग में और 3 घंटे शाम को, मेरे को तेरी बस चाहिए, अब मैं मेरी मर्जी से चलाऊंगा बेटा, मतलब सर मैं अपने हिसाब से, मेरा रूट, मेरा शेड्यूल, मेरा टाइमिंग के हिसाब से चलेगी बस, तो वो रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल है बेटा, that is not transport of passenger service. और transport of passenger service by non AC contract carriage exempt होता, होता है बेटा। अगर आपने non AC contract carriage hire पे लिया, चार्टर कर लिया, तो वैसे केस में टैक्स लगेगा बच्चों। क्लियर? ठीक साहब। आइए बच्चों सर अगला सर्कुलर आता है क्या? हाँ सर हमने पढ़ा है क्या, अगर आपने ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स किया है बाय रोड तो एग्जेम्प्ट बेटा, एक्सेप्ट जीटीए और कुरियर एजेंसी बेटा। पर सर आपने अगर ट्रक की ट्रक किराए पे ले ली, जैसे मेरा एक, मैं एक माइन होल्डर हूँ बेटा सर, माइनिंग का काम करता हूँ बेटा, माइन पिट से जो मिनरल्स एक्सट्रैक्ट होते हैं बेटा, वहां से मेरे को सर रेलवे साइडिंग पर या बेनिफिशिएशन प्लांट क्लाइंट क्या ले जाने के लिए, कस्टमर क्या ले जाने के लिए सर मैंने ट्रक हायर कर ली बेटा, ट्रक डंपर टिप्पर वगैरह मैंने हायर कर ली है, तो सर वो मेरे हिसाब से चला रहा हूँ बेटा, मेरे टाइमिंग, मेरे रूट, मेरे शेड्यूल के हिसाब से चला रहा हूं, तो वो हायरिंग में कवर होता है, वो transport of goods by road cover नहीं होता है। ऐसे केस में हायरिंग ऑफ मोटर व्हीकल पे जीएसटी लगेगा, transport of goods by road exempt exempt था बेटा, पर यहाँ पर ये ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स की सर्विस में नहीं आएगा क्योंकि अपने टाइमिंग, अपने रूट, अपने शेड्यूल के हिसाब से चल रहा है, वो हायरिंग में कवर होता है, वो ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स में कवर नहीं होता है। ऐसे केस में जीएसटी लग जाएगा, एग्जेम्पशन में कवर नहीं होगा बेटा। अच्छा सर नेक्स्ट क्या बेटा, अगर आप इंडिया से सर इंडिया से आउटसाइड इंडिया गुड्स ले आ रहे हो बाय एयरक्राफ्ट सर, या फिर बाय वेसल आप गुड्स ले रहे हो from the custom station of clearance in India to a place outside India, तो ये एग्जेम्पशन केवल 38 सितंबर 2022 तक था, उसके बाद इसको एक्सटेंड नहीं किया। मतलब इंडिया से अगर आप out of India by vessel या एयरक्राफ्ट गुड्स ले आ रहे हो तो उसके फ्रेट पे जीएसटी लग जाएगा बेटा। पर हाँ, ऊपर एक पॉइंट था बेटा क्या, अगर आप आउट ऑफ इंडिया से इंडिया में गुड्स ला रहे हो बाय एयरक्राफ्ट तो up to the customs station of clearance in India तक के फ्रेट पे जीएसटी पहले भी एग्जाम था, अभी भी एग्जाम था बेटा। पर इंडिया से बाहर ले आ रहे हो, शिपिंग कंपनी ने जो फ्रेट चार्ज किया, आप टैक्स लग जाएगा बच्चों उस पर। सर अगला पॉइंट क्या है भाई? सर रेलवे या वेसल के थ्रू आपने ट्रांसपोर्ट किया किसका, रेलवे इक्विपमेंट और मटेरियल का, तो इस पर टैक्स लगा दिया है बेटा। सर ध्यान देना बेटा, हमने जब ये पॉइंट पढ़ा था बेटा, रेलवे वेसल से अगर हमने फॉलोइंग गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन किया तो जीएसटी एग्जेम्प्ट बेटा। क्लियर? सेम पॉइंट दे रखा था जीटीए में बेटा, सेम, बस जीटीए में ये वाला नहीं था बेटा। कौन सा पॉइंट? रेलवे इक्विपमेंट और मटेरियल नहीं था बेटा, तो काट दिया बेटा यहां से। मतलब जो पॉइंट अब जीटीए में वही रेलवे वेसल में बेटा। प्लस जीटीए में दो पॉइंट एक्स्ट्रा था बेटा, याद है? अगर जीटीए ने गुड्स ट्रांसपोर्टेशन किया जिसमें पूरे गुड्स कैरेज में जितना भी गुड्स है उन सबका फ्रेट मिला के 1500 या उससे कम है तो जीएसटी एग्जाम था बेटा, विड्रॉ हो गया, ये एग्जाम्पशन काट दिया बेटा, देखो क्लियर। पर प्लस सर अगर इंडिविजुअल कंसाइनी वाइज मान लो ट्रक में जितना भी गुड्स उन सबका फ्रेट मिला के 1500 से ज्यादा है बेटा, पर इंडिविजुअल कंसाइनी वाइज 750 या उससे कम फ्रेट है तो ऐसे केस में उस पर भी पहले जीएसटी एग्जाम था, वो भी हटा दिया। मतलब स्मॉल कंसाइनमेंट के जो एग्जाम्पशन थे अब सर टैक्स लग जाएगा बच्चों। कुल मिला के sir relief material meant for victims of natural man-made disasters, defense or military equipment, newspaper or magazines registered with the register of newspaper, agriculture produce, milk, salt, food grain including flour, pulses, rice and organic manure. इन छह स्पेसिफाइड गुड्स का ट्रांसपोर्ट किया आपने रेलवे, वेसल या जीटीए से तो एग्जाम्प्ट है, अदरवाइज एग्जाम नहीं है। अब जीटीए से आपने कोई दूसरी गुड्स का ट्रांसपोर्टेशन किया जहाँ पे फ्रेट कितना था 300 रुपए, टैक्स लगेगा, दिमाग खराब करना ही मत बच्चा। सर नेक्स्ट, नेपाल भूटान को अगर आप कोई गुड्स भेज रहे हो बेटा तो services associated with transit cargo to Nepal Bhutan वो एग्जाम था। पर अगर एम्प्टी ट्रक वापस आ रहा है और खाली ट्रक जो वापस आ रहा है उसके लिए उसने अलग से चार्ज लिया तो वो भी एग्जाम्प्ट रहेगा। सर्कुलर के थ्रू बोला क्या to and from, to and from दोनों माना जाएगा और खाली ट्रक जो आ रहा है वो भी इस एग्जाम्पशन में कवर होगा बच्चों। सर then सरकार ध्यान बेटा टोल चार्ज, टोल चार्ज पे जीएसटी नहीं है तो सर एडिशनल टोल चार्ज जो बता ना सर, जैसे आपकी व्हीकल पे फास्टैग नहीं है बेटा और आप नेशनल हाईवे पे गए और फास्टैग की लाइन में लग गए तो सर टोल चार्ज था 100 रुपए बेटा, आपसे ले लिया 200 रुपए, तो 200 पे भी जीएसटी नहीं लगेगा बेटा, उसको भी टोल चार्ज ही मानेंगे बच्चों। Sir then renting of immovable property में सबसे पहला पॉइंट मैं पढ़ा चुका हूं आपको बेटा, रिवर्स चार्ज टाइम पे बेटा अगर आपने घर किराए पे दिया रहने के लिए तो जीएसटी माफ है, पहले भी था, पर अगर आपने रजिस्टर्ड पर्सन को दे दिया बेटा घर, except where such renting is given to registered person तो टैक्स लग जाएगा बच्चों। सर दे-, देखना चार्ट फॉर्म में बता दिया मैंने, renting of residential dwelling if the recipient is registered person बेटा कमर्शियल यूज के लिए टैक्स लगेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। Sir use as residence for employee director etcetera बेटा टैक्स लगेगा, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा। अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड नहीं है, उसने कमर्शियल यूज में घर किराए पे लिया तो टैक्स लगेगा, फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा बेटा। यहाँ पे रिवर्स चार्ज नहीं बचा क्योंकि रेसिपिएंट रजिस्टर्ड नहीं है बेटा। सर और use by residence, use as residence by recipient itself या उसके एम्प्लॉय डायरेक्टर के लिए बेटा, सिंस वो रजिस्टर्ड नहीं है इसलिए जीएसटी क्या रहेगा बेटा, एग्जेम्प्ट रहेगा बच्चों सरकार। फिर होटल अकोमोडेशन, पहले था क्या एक हजार रुपए तक का रूम रेंट है तो जीएसटी माफ था, अब सर एक हजार हो या उससे कम हो ज्यादा हो वी डोंट केयर, टैक्स लगेगा। होटल हो, हॉस्टल हो, धर्मशाला हो, अधर्मशाला हो, सब पे टैक्स लगेगा। पर हाँ सर, अगर आप प्रीसिंक्ट्स ऑफ रिलीजियस प्लेस में हो बेटा, कहाँ हो बेटा, प्रीसिंक्ट्स ऑफ रिलीजियस प्लेस में हो, और जैसे मंदिर है बेटा उसी के अंदर रूम बने हुए बेटा, तो रूम रेंट अगर नाइन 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 तक का है बेटा, कितना है नाइन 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 तक का, तो पहले भी एग्जाम था अभी भी एग्जाम था बेटा, वो विड्रॉ नहीं हुआ बेटा। क्लियर सर? आइए फिर कितना क्या बेटा, याद है बेटा, MIDC Maharashtra state industrial development corporation या GIDC Gujarat industrial development corporation या राजस्थान में रिको इंडस्ट्रियल एरिया बेटा, सर उन्होंने अगर लॉन्ग टर्म लीज थर्टी इयर्स और मोर देन थर्टी इयर्स के लिए कोई लैंड या कोई प्लॉट अगर लीज पे लिया है तो अपफ्रंट अमाउंट जो पे किया है सर उस पर जीएसटी एग्जेम्प्ट बेटा। या फिर development of financial, development of infrastructure for financial business के लिए अगर आपने लॉन्ग टर्म लीज के लिए कोई लैंड लिया थर्टी इयर्स और मोर देन थर्टी इयर्स के लिए, तो उसके अपफ्रंट अमाउंट पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है, हमने पहले भी पढ़ा था, अभी भी है बेटा। पर अगर मान लो आपने कोई प्रेफरेंशियल लोकेशन चार्ज दिया है या लोकेशन चार्ज लिया, जैसे फ्रंट रो में आपको चाहिए प्लॉट, उसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज है बेटा, तो वो भी प्लॉट की कॉस्ट का पार्ट ही माना जाएगा और उसको भी अपफ्रंट अमाउंट ही माना जाएगा, उस पर भी जीएसटी नहीं लगेगा, जीएसटी एग्जेम्प्ट रहेगा। ये सर्कुलर था बेटा सरकार। देन ये वही वेयर हाउसिंग और storage of cereal pulse where, pulses and fruits and vegetables exempt बेटा। बाकी प्रोसेस फूड के वेयर हाउसिंग स्टोरेज पे टैक्स लग गया, ये पॉइंट रिपीट किया मैंने क्योंकि यहाँ पे भी कवर था वहां पे भी कवर था बेटा। Then sir department of post, ध्यान देना बेटा, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की सर केवल चार सर्विसेज अब एग्जेम्प्ट है बेटा। यहां से ये पॉइंट को काटा, क्लियर, और यहां पे अलग से पॉइंट डाल दिया बेटा, और क्या बोल दिया, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने post card, inland letter sir, book post, या आपने ऑर्डिनरी पोस्ट कराया of the envelopes weighing less than ten gram, दस ग्राम से कम का वजन है ऑर्डिनरी पोस्ट का बेटा, या बुक पोस्ट किया आपने बेटा, या इनलैंड लेटर या पोस्ट कार्ड, ये आपने, आपने पोस्ट का, पोस्ट ऑफिस की सर्विस ली तो ही एग्जेम्पशन, बाकी सब केस में टैक्स लग जाएगा। स्पीड पोस्ट, एक्सप्रेस पार्सल पोस्ट, भले ही आपने गवर्नमेंट को दिया है नॉन गवर्नमेंट को दिया, टैक्स लग जाएगा बच्चों। ये चार, post card, inland letter, book post, ordinary post of envelopes weighing less than ten gram, तो पोस्ट ऑफिस की सर्विस पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है। बाकी हर केस में टैक्स लगेगा, दिमाग खराब करना ही मत, भले रेसिपेंट गवर्नमेंट हो नॉन गवर्नमेंट हो, we don't care. Clear, done sir. Next point क्या है बेटा sir, food safety and standards authority of India sir, IRDA, SEBI, इनकी सर्विस पे अब जीएसटी लग जाएगा बेटा। जो भी इन्होंने फीस चार्ज किया, लाइसेंस फी चार्ज किया, जीएसटी लग जाएगा बेटा। और ध्यान रखना बेटा, ये services by government to business entity बेटा, खास बात sir, services by FSSAI, SEBI, IRDA, ये सब services by government to home business entity, यहां टैक्स लगेगा, वो भी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, क्योंकि any service by business entity to any service by government to business entity tax लगता है, वो भी रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगता है, और रेसिपिएंट लायबल होगा टैक्स पे करने के लिए under reverse charge mechanism. Bharat माता की जय सर। देन सरकार नेक्स्ट सर्विस क्या बेटा? सरकार ये वही अभी जो हमने पढ़ा upfront amount long term lease वाला बेटा, सिंस पॉइंट रिपीट हुआ तो ये सर्कुलर भी मैंने यहाँ रिपीट किया बेटा। Location charge, professional location charge exempt रहेंगे बेटा। देन सरकार आ रहा है क्या? हाँ जी, अगर आपने ऐसा कोई एक्टिविटी परफॉर्म किया है जो आर्टिकल नंबर 243 डब्ल्यू 243 जी में कवर है बेटा, और वो काम आपने किसके लिए किया बेटा? Sir central government, state government, union territory या लोकल अथॉरिटी, तो जीएसटी एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट बेटा। पर यही काम अगर आपने इंडियन आर्मी के लिए किया बेटा, मोस्ट रेस्पेक्टेड इंडियन आर्मी के लिए काम किया बेटा, क्लियर। या आपने सर एनी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री के लिए काम किया है तो सर ये भी एग्जेम्प्ट रहेगा। अगर प्योर लेबर की सर्विस तो एग्जेम्प्ट है बेटा, मटेरियल प्लस लेबर है तो maximum amount of material should not exceed 25% of the total contract value बच्चा, तो जीएसटी विल रिमेन एग्जेम्प्ट बेटा। हाँ है ना भाई, जैसे sanitation conservancy services, sanitation and conservancy services article number 243 W में कवर है बेटा। ये काम अगर आपने इंडियन आर्मी के लिए किया है या सर किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री के लिए किया तो मतलब गवर्नमेंट के लिए किया बेटा, जीएसटी एग्जेम्प्ट रहेगा बेटा। क्लियर। आइए बच्चा, फिर जीएसटी नेटवर्क की जो एक कंपनी बनाई हुई गवर्नमेंट ने बेटा to maintain the GST portal, तो जीएसटी नेटवर्क ने जो भी चार्ज लिया किससे, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या यूनियन टेरिटरी से फॉर इंप्लीमेंटेशन ऑफ जीएसटी, अब टैक्स लग जाएगा बच्चों, वो एग्जाम नहीं रहा अब। Clear, done. Sir services by RBI taxable हो गया, सर्विसेज रिसीव्ड बाय आरबीआई केवल एक एग्जाम थी बेटा, वो भी टैक्सेबल कर दी बेटा। आउट ऑफ इंडिया से management of foreign exchange reserve की सर्विसेज आरबीआई ने ली तो अब वो टैक्सेबल हो गई है बच्चों। क्लियर। अच्छा ध्यान देना बेटा, अब क्वेश्चन में आ जाए सर्विसेज बाय आरबीआई या सर्विसेज टू आरबीआई, टैक्स लगा देना बेटा, समझे? क्लियर। अगर वो सर्विस कहीं और एग्जाम नहीं तो मतलब टैक्स लग जाएगा, आरबीआई की वजह से अलग से कोई एग्जाम्पशन नहीं है बच्चों। Clear. Services by RBI, services to RBI now are taxable बेटा। सर नेक्स्ट क्या बेटा, सरकार आईआरडीए की सर्विस पे टैक्स एग्जाम कर दिया, टैक्स टैक्स लगा दिया बेटा, वो हमने रिपीट किया पॉइंट यहाँ पे। सर फिर <clears throat> सरकार ये मेगा के सारे एग्जाम्पशन खत्म हो गए बेटा, मेगा एग्जाम्पशन लिख के अब दो सर्कुलर और देर के मैंने इस चैप्टर के एंड में बेटा, अगर आप किसी टीवी चैनल पे एज ए गेस्ट एंकर गए बेटा और आपको वहां पर अपीयरेंस के लिए कोई गेस्ट एंकर किया, गेस्ट एंकर की तरह आप टीवी चैनल पे गए बेटा और वहां पे आपको कोई ऑनरेरियम पे किया, आपने वो डिबेट में पार्टिसिपेट किया है किसी के लिए भी बेटा, तो you are not employee of that TV channel बेटा, इसलिए आपको जो ऑनरेरियम पे किया that is a fees which is not exempt anywhere, उस पर जीएसटी लगेगा बेटा। हाँ, वो गेस्ट एंकर खुद का ही टर्नओवर 20 लाख या उससे कम है बेटा, तो वो बात अलग है सर, वो टैक्स इनवॉइस इशू नहीं करेगा, he is not registered in under GST, वो टैक्स पे नहीं करेगा, पर सर्विस इज टैक्सेबल, ये समझाया बेटा यहाँ पे। आइए बच्चों, सर बहुत ही इंपॉर्टेंट सर सर्कुलर यहाँ पे दिया गवर्नमेंट ने, clarification on GST applicability of liquidated damages, compensation penalty arising out of breach of contract and other provisions of the law बेटा। बहुत ही अच्छा पॉइंट दिया सर। हम अब तक क्या करते थे बेटा, हम ये मानते थे agreeing to the obligation to refrain from an act, to tolerate an act or a situation or to do an act, इसमें इस सर्विस को कवर करते हुए इस पे जीएसटी लगाते थे बेटा। पर इस सर्कुलर ने क्लियरली बहुत अच्छे से बोल दिया क्या, अगर आपने कोई काम नहीं परफॉर्म किया ढंग से या कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया, उसके लिए लिक्विडेटेड डैमेजेस चार्ज चार्ज हो गए, पेनल्टी चार्ज हो गई, फाइन चार्ज हो गया, कोई लॉ का वायलेशन किया आपने, ट्रैफिक पुलिस के रूल्स तोड़े आपने, कोई फाइन पे किया आपने बेटा, या आपने कोई भी कानून तोड़ा उसके लिए आपसे कोई फाइन पेनल्टी चार्ज किया, जैसे आपने माइनिंग का आपको काम दिया गया बेटा, पर माइनिंग में बोला क्या इतना ही लेवल लिमिट तक माइनिंग करना है, एक्सेस माइनिंग कर लिया तो पेनल्टी चार्ज करेंगे, पर एक्सेस माइनिंग आपने कर लिया बेटा, माने नहीं बेटा, डिपार्टमेंट पकड़ लिया बेटा आपको, आपसे फाइन पेनल्टी चार्ज कर दिया बच्चा आपसे। या बैंक में हमने चेक डिपॉजिट किया, चेक बाउंस हो गया, बैंक ने चेक डिसऑनरिंग चार्जेस ले लिया बेटा। या आप किसी एम्प्लॉयमेंट बॉन्ड में थे बेटा, आपने पांच साल तक एम्प्लॉयमेंट बॉन्ड साइन किया था, उससे पहले अगर छोड़ोगे तो पचास लाख रुपए देने पड़ेंगे, आपने पहले छोड़ दिया बेटा, पचास लाख रुपए एम्प्लॉयर ने लिए आपसे बेटा। ये सब पेनल्टी के नेचर में बेटा, ये these are not fees to the supplier of service बेटा। ऐसा नहीं है कि सर कोई एम्प्लॉयर ने आपको कोई टॉलरेट करने की सर्विस दी है क्या, नहीं सर, आपने कानून तोड़ा है, आपने फीस दी गवर्नमेंट को कि हाँ ठीक है कानून तोड़ा ये ले फीस ले बेटा, कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा ये ले फीस ले, this is not a consideration at all. इस सर्कुलर ने क्लेरिफाई किया क्या, these are mere flow of money, केवल मनी आना is not a consideration at all, इस पे जीएसटी लगेगा ही नहीं, ये सप्लाई ही नहीं है, शेड्यूल टू में आने की बात तो आती ही नहीं है, इन पे जीएसटी नहीं लगेगा बेटा। सर फिर अगर कोई <clears throat> कस्टमर आपको पेमेंट लेट करता है बेटा, आपने उसे late payment charge, delayed payment charge ले लिया बेटा, तो ऐसे केस में हमने वैल्यूएशन पढ़ा हुआ क्या, वो वैल्यू का पार्ट बनता है बेटा। और जैसे टेलीफोन बिल लेट पे जमा कराया, late payment fee late charge लिया हमने, वो सप्लाई का पार्ट बनेगा, वैल्यू का पार्ट बनेगा, और वैल्यू पे जीएसटी लगता है तो इस पे भी लगेगा बेटा। फिर सर लाइट का कनेक्शन जब हम लेते हैं बेटा तो फिक्स्ड कैपेसिटी चार्ज या फिक्स्ड चार्ज होता है बेटा। आप देखना लाइट के बिल के अंदर वेरिएबल चार्ज भी होता है, कितने यूनिट कंज्यूम किया आपने वो, और फिक्स चार्ज भी होता है बेटा। तो फिक्स चार्ज को वो tolerating non performance of act नहीं मानेंगे बेटा। सर फिक्स चार्ज भी एक तरह से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई का एक पोर्शन ऑफ द चार्जेस है बेटा, और उसको सेल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में ही क्लासीफाई करेंगे, और सेल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पे जीएसटी एग्जेम्प्ट है बेटा, तो फिक्स चार्ज पे भी जीएसटी एग्जेम्प्ट रहेगा बेटा। अच्छा, आपने कोई फ्लाइट टिकट बुक कराया, होटल का रूम बुक कराया, टूर बुक कराया, बाद में कैंसिल कर दिया, तो ये कैंसिलेशन चार्जेस पे सर्विस पर जीएसटी लगेगा, ये सप्लाई ऑफ सर्विस के स्कोप में आएगा, क्योंकि टूर ऑपरेटर ने आपके लिए काम कर दिया था बेटा, बुकिंग करा दी उसने बेटा, फ्लाइट वालों ने टिकट बुक कर दिया, होटल वालों ने आपके लिए रूम बुक कर दिया, बाद में एंड मोमेंट पे बोलते हो क्या कैंसिल कर दो, वो कैंसिलेशन चार्ज लिया है आपने, तो जो एक तरह से इन लोगों ने क्या कि आपको फैसिलिटी दी कि ठीक है आप एक पेमेंट करके कैंसिलेशन करा सकते हो बेटा, तो इस पे जीएसटी लगेगा बेटा। क्लियर? ये tolerating non performance of act में कवर नहीं होगा, इस पे जीएसटी लगेगा, ये कोई पेनल्टी नहीं है बेटा, ये ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में चार्ज होता है, जीएसटी लगेगा बच्चों इस पे। क्लियर? माहौल सर देखिए बीच में क्या लिखा हुआ है बेटा, जब दुनिया को नामुमकिन लगे वही तो मौका होता है जब कुछ कर दिखाना होता है आपको, और ये मौका आपको भगवान ने दिया है सर, पूरा दम लगा देना, पूरी ताकत लगा देना, क्योंकि सर लिखा है मैंने ऊपर क्या, believe in yourself everything is possible and yes you can do it. सरकार आइए अगले अमेंडमेंट तरफ बढ़ते हैं बेटा, कोई खास अमेंडमेंट नहीं है बच्चों। सर याद है अगर आप एक्सक्लूसिवली गुड्स सप्लाई करते हो तो फोर्टी लाख का बेनिफिट मिलता है बेटा आपको, पर सर अगर आप इन फॉलोइंग गुड्स के सप्लायर हो तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। यहाँ पे वही फ्लाई ऐश एग्रीगेट विद 90% और मोर फ्लाई ऐश कंटेंट था, तो 90% और मोर वाला कंडीशन हटा दिया बेटा, मतलब आप फ्लाई ऐश एग्रीगेट के भी सप्लायर है, you are not eligible for forty lakh का बेनिफिट बेटा। हाँ है ना भाई? ठीक सर। सर फिर सर रजिस्ट्रेशन के अंदर अमेंडमेंट क्या हुआ था बेटा? भाई आपका डिपार्टमेंट रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देगा बेटा, कब?
सर उसमें कंडीशन दी क्या बेटा सर, जिसमें अमेंडमेंट किया, अगर आपने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखी है, if you are a regular tax payer, और अगर आपने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखी है तो आपने दो कॉन्जिक्यूटिव टैक्स पीरियड के अगर रिटर्न फाइल नहीं किए, रिटर्न मतलब थ्री बी, तो your registration is liable to be cancelled. पर अगर आपने क्यूआरएमपी स्कीम नहीं ले रखी है, आप मंथली रिटर्न फाइल करते हो बेटा, तो छह कॉन्जिक्यूटिव महीने के अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किए तो your registration liable to be cancelled. पर अगर आप कंपोजिशन स्कीम वाले पर्सन बेटा, कौन हो बेटा, कंपोजिशन स्कीम में आप रजिस्टर्ड हो बेटा, तो ऐसे केस में कंपोजिशन स्कीम वालों को तो रिटर्न फाइल ही एनुअली करना पड़ता है जीएसटीआर फोर फाइनेंशियल खत्म होने के बाद थर्टीएथ अप्रैल उससे पहले पहले, और उसमें भी आप लेट कर रहे हो बेटा और तीन महीने एक्सटेंड हो गए बेटा। Sir due date of filing return, क्या बोला मालिक, due date of filing return for composition scheme वाले लोग, उनका अगर तीन महीने एक्सपायर हो गया बेटा और रिटर्न फाइल नहीं किया, their registration liable to be cancel बेटा। क्लियर? पहले तीन कॉन्जिक्यूटिव रिटर्न था बेटा, मतलब तीन साल तक रिटर्न फाइल नहीं किया तो रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराएंगे, प्रैक्टिकली काम का पॉइंट था नहीं बेटा, इसलिए अमेंडमेंट क्या और बोल दिया क्या, अगर due date of filing return से तीन महीने भी एक्सपायर हो गए तो your registration will be liable to be cancelled. Clear? Done sir. फिर देखिए सर यहां पे सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन में एक पॉइंट लिखा बेटा, सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन में बोल दिया क्या कि चिंता मत करो सर, अगर कभी भी आपने रिटर्न फाइल नहीं की, अभी हमने पढ़ा ना बेटा छह महीने के रिटर्न, या आपने क्यूआरएमपी स्कीम लेकर दो क्वार्टर के रिटर्न, या आप कंपोजिशन स्कीम में तो तीन महीने एक्सपायर होकर रिटर्न फाइल नहीं किए, और उसकी वजह से डिपार्टमेंट ने क्या कर दिया बेटा, आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने का प्रोसीडिंग शुरू कर दिया, आपको नोटिस इश्यू कर दिया बेटा। तो आप नोटिस का रिप्लाई देने की जगह पे क्या कर रहे हो, वो जो पेंडिंग रिटर्न है वो फाइल कर दो बेटा। अगर डिपार्टमेंट ने प्रोसीडिंग शुरू कर दिया पर अभी तक ऑर्डर ऑफ कैंसिलेशन पास नहीं हुआ, तो before passing of the order for cancellation अगर आपने पेंडिंग जो रिटर्न थे वो सारे फाइल कर दिए, टैक्स जो पेंडिंग था पे कर दिया with late filing fee, interest वगैरह सब कुछ, तो ऐसे केस में प्रोसीडिंग्स वहां ड्रॉप कर देंगे और आपका रजिस्ट्रेशन क्या हो जाएगा, रिवाइव हो जाएगा, और आपका जो सर कैंसिलेशन का सिस्टम था क्लियर वो खत्म हो जाएगा, सस्पेंशन विड्रॉ हो जाएगा एंड आपका रजिस्ट्रेशन लाइव हो जाएगा बेटा। भारत माता की जय। सरकार आइए सर, हम पढ़ चुके बेटा क्या सर, टीसीएस स्टेटमेंट अगर फाइल किया इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर ने और उससे कोई गलती हो गई तो कब तक रेक्टिफाई कर सकता है, थर्टीएथ नवंबर या actual filing of annual return whichever is earlier तक बच्चों, हाँ है ना भाई। अच्छा सर टीसीएस वालों को बोला था क्या, एक रूल नंबर 79 दे रखा था कि सप्लायर ने जीएसटीआर वन फाइल किया, टीसीएस इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर ने टीसीएस स्टेटमेंट सबमिट किया, दोनों में मिसमैच आया, तो एक, एक प्रोसीजर दे रखा था रूल नंबर 79 में, पर प्रैक्टिकली वो कॉमन पोर्टल पे एप्लीकेबल नहीं हो पा रहा था, इसलिए उस रूल को डिलीट कर दिया बेटा। पर हाँ इसका मतलब ये नहीं मैचिंग कॉन्सेप्ट खत्म हो गया बेटा, वो रूल का प्रोसेसर खत्म किया बेटा इन्होंने, तो मैचिंग तो अभी भी करेंगे, मिसमैच आया तो मामला गड़बड़ है बेटा, क्लियर, वो तो अभी भी होगा बेटा। आइए बच्चों सर अगला चैप्टर पढ़ लेते हैं हम, पेमेंट ऑफ टैक्स। एक सेकंड सर, एक मिनट पॉज ले लेता हूँ बेटा, मैं गला दुखने लग गया।
हाँ जी सरकार, सर पेमेंट ऑफ टैक्स के अंदर ध्यान रखना, रखना बेटा, अभी ऑनलाइन पेमेंट के लिए यूपीआई और आईएमपीएस भी अलाउ कर दिया है along with the credit card, debit card and internet banking बेटा। मतलब यूपीआई और आईएमपीएस के थ्रू भी आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो जीएसटी का, ओके, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के अंदर बेटा। ओके सर, प्लस सर बड़ा अच्छा अमेंडमेंट हुआ है ट्रांसफर ऑफ फंड्स। अच्छा हमने ये पढ़ा हुआ है क्या, किसी भी मेजर हेड के किसी भी माइनर हेड से आप किसी भी अदर मेजर हेड के किसी भी माइनर हेड में फंड ट्रांसफर कर सकते हो बच्चा। प्लस अभी अलाउ कर दिया कि सीजीएसटी और आईजीएसटी से डिस्टिंक्ट पर्सन की भी सीजीएसटी आईजीएसटी में आप कोई भी फंड ट्रांसफर कर सकते हो कैश लेजर से बेटा। क्लियर? पर, पर, पर जो ट्रांसफर कर रहा है उसके खुद का ही टैक्स लायबिलिटी ड्यू है बेटा, खुद की लायबिलिटी पहले पे कर भाई, फिर किसी और को, किसी और मतलब अपने डिस्टिंक्ट पर्सन को बाद में फंड ट्रांसफर करना, पहले खुद का लायबिलिटी पे करना पड़ेगा आपको। क्लियर? ठीक सर। फिर सरकार आ, एक सर एक रूल नंबर 86 रूल नंबर 4 भी ऐड हुआ, वो बोलता है कि मान लो आपने इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से कोई रिफंड क्लेम किया, आपको रिफंड मिल गया, अब 1 लाख आपने रिफंड क्लेम किया, रिफंड मिल गया, तो 1 लाख रुपये आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से डेबिट हो गया होगा बेटा, कम हो गया होगा बेटा। फिर बाद में पता पड़ा क्या ये रिफंड जो आपने क्लेम किया वो गलत था बेटा, तो आपने वो अमाउंट गवर्नमेंट को वापस से पे किया, तो जो अमाउंट आपने गवर्नमेंट को वापस से पे किया एरोनियस रिफंड का, वो अमाउंट आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में वापस से रिक्रेडिट कर दिया जाएगा बच्चों। क्लियर? डन। सरकार एक सर्कुलर इशू हुआ, सर्कुलर क्या बोलता है बेटा, सबसे पहली बात सर आपको आईटीसी जो यूज करना है किसके लिए करना है, टैक्स को पे करने के लिए यूज करना है। Interest, penalty, late filing fee, other dues के लिए कभी भी आईटीसी यूज नहीं आता है। अच्छा, अब जो टैक्स का लायबिलिटी आ रहा है उसके लिए आप आईटीसी यूज कर सकते हो। तो सर भले ही वो सेल्फ असेस किया हुआ टैक्स हो या डिपार्टमेंट ने मान लो किसी प्रोसीडिंग में आप पे डिमांड रेज करी हो या किसी भी प्रोसीडिंग में डिपार्टमेंट के ऑफिसर ने बताया आपको कि साहब इतना टैक्स बनता है, वो पे करने के लिए आप आईटीसी यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लियर? अच्छा, अगर आपकी लायबिलिटी रिवर्स चार्ज की आती है तो रिवर्स चार्ज लायबिलिटी पे करने के लिए हमेशा कैश लेजर के थ्रू पे करना पड़ता है, क्योंकि वो आपका इनवर्ड सप्लाई, वो आपका आउटवर्ड सप्लाई नहीं है। Clear? Interest, penalty, late fee वगैरह के लिए आपको हमेशा कैश लेजर यूज करना पड़ेगा, क्रेडिट लेजर से कभी भी काम नहीं हो सकता है। अच्छा, अगर मान लो आपको कभी रिफंड मिल गया, अब वो रिफंड का अमाउंट आपको गवर्नमेंट को वापस से पे बैक करना है क्योंकि वो एरोनियस रिफंड था, तो that has to be paid through cash ledger only बेटा, उसके लिए आप आईटीसी यूज नहीं कर सकते बच्चों। सर देन बड़ा ही सुंदर अमेंडमेंट, बड़ा ही काम का अमेंडमेंट, बहुत ही शानदार अमेंडमेंट हुआ है साहब रेट्रोस्पेक्टिव, जो इस एग्जाम के लिए मई 23 के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है बेटा। एक तो ध्यान रखिएगा आगे वो लिक्विडेटेड डैमेजेस वाला मैंने जो पॉइंट बताया वो, प्लस एक ये सर, इन दोनों का मुझे लगता है श्योर शॉर्ट क्वेश्चन बनना चाहिए एग्जाम में, बने ना बने बात की बात है बेटा, मुझे ऐसा लगता है बनना चाहिए बेटा। सरकार सुनना बात को ध्यान से, delayed payment of tax, sir अगर आपने कोई भी पेमेंट ऑफ टैक्स लेट किया है तो इंटरेस्ट लगेगा बेटा। क्लियर? अच्छा, आपने अगर केवल रिटर्न फाइल करने में लेट हुए बेटा तो net tax payable in cash sir उसी पे आपका इंटरेस्ट लगता है बेटा। पर अगर आपने सर जनवरी महीने की लायबिलिटी, आपने जनवरी महीने का रिटर्न फाइल कर दिया पर उसमें कोई ट्रांजैक्शन डिक्लेयर करना रह गया और वो ट्रांजैक्शन आपने जुलाई महीने में डिक्लेयर किया, जुलाई महीने के रिटर्न फाइल करते वक्त, तो ऐसे केस में ग्रॉस टैक्स पेबल भले ही 40,000 की लायबिलिटी थी, 30,000 का आपके पास क्रेडिट था, 10,000 आपने पे किया थ्रू कैश लेजर, फिर भी 40,000 पूरे पे आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा at the rate of 18% per annum. ये जो मैंने बताया ये तो केवल रिवाइज कराया मैंने प्रोविजन, इसमें कोई अमेंडमेंट ना तो था ना है। क्लियर? पर यहाँ पे अब मैं बता रहा हूं बेटा क्या, अगर आपने कभी भी रॉन्ग आईटीसी अवेल कर लिया, रॉन्ग आईटीसी अवेल कर लिया, पर आपने यूज करने से पहले ही उसको रिवर्स कर दिया, there is no point of any interest at all. पर अगर आपने रॉन्ग आईटीसी को अवेल करके यूज कर लिया तो जिस महीने की लायबिलिटी को पे करने में आपने यूज किया, जितना अमाउंट आपने यूज किया सर, उतने अमाउंट पर इंटरेस्ट चालू हो जाएगा और वो आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा जब तक आपने वो आईटीसी को गवर्नमेंट को वापस पे नहीं कर दिया बेटा। अच्छा सर, आपने किस दिन यूज किया कब मानेंगे बेटा? जिस महीने में मान लो 10 लाख आपने रॉन्ग आईटीसी अवेल किया जनवरी में बेटा, पर मार्च महीने की लायबिलिटी पे करते वक्त आपने उस 2 लाख को यूज किया, 10 लाख में से 2 लाख को यूज किया बेटा, तो ऐसे केस में सर मार्च महीने का रिटर्न कब आपने फाइल किया बेटा? तो actual date of filing return of the March मान लो 18 अप्रैल बेटा, या due date of filing the April महीने, मार्च महीने का रिटर्न मतलब 20 अप्रैल बेटा, विच एवर इज अर्लियर बेटा। मान लो आपने रिटर्न लेट फाइल किया तो due date of filing return जो था वहां से इंटरेस्ट काउंट होगा बेटा, और अगर आपने रिटर्न पहले फाइल कर दिया तो जब रिटर्न फाइल किया उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट काउंट होगा बेटा। क्लियर? तो sir due date of filing the return for the respective month या actual date of filing the return for the respective month जब आपने क्रेडिट यूज किया, विच एवर इज अर्लियर, उसके नेक्स्ट डे से इंटरेस्ट चालू हो जाएगा। जब आप टैक्स पे करेंगे गवर्नमेंट को तब तक का इंटरेस्ट 18% पर annum, not the 24%, 18% per annum पे करना पड़ेगा बेटा। क्लियर? अच्छा, किस महीने में मानेंगे कि आपने रॉन्ग आईटीसी अवेल वाला यूज किया? सर जिस महीने में, जैसे आपने दस, 10 लाख का आपने आईटीसी बैलेंस आईटीसी लिया जो रॉन्ग था बेटा, clear, wrong availment of ITC कितना था बेटा? 10 लाख का। तो अगर किसी महीने में आपका आईटीसी अकाउंट का बैलेंस 10 लाख से कम जाता है तो जितना कम गया उतना मानेंगे उस महीने में आपने उतना अमाउंट को यूज किया। सर मतलब हमेशा ये मानेंगे कि जो सही क्रेडिट थी वो पहले आपने यूज करी और फिर रॉन्ग क्रेडिट जो थी वो लास्ट में यूज है, ऐसा माना जाएगा बेटा। क्लियर? डन। तो सर इस अकॉर्डिंग आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। भारत माता की जय। और डिटेल में मैंने बात करी बेटा, आपसे कहा जो मेरा मेन अमेंडमेंट लेक्चर था बेटा, भारत माता की जय। शायद आपसे आपको रिवाइज आ गया बेटा, पॉइंट पूरा रिवीजन हो गया बेटा इसका। सरकार फिर क्रेडिट नोट इशू करना कब तक कर सकते हो बेटा? वही थर्टीएथ नवंबर actual filing of annual return whichever is earlier बच्चों। क्लियर? डन। सर फिर देखिए आप बेटा e invoice, sir e invoice के प्रोविजंस की एप्लीकेबिलिटी हो गई किसके लिए? सर जिनका भी प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में फ्रॉम 2017-18 ऑनवर्ड्स किसी भी प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में अगर एग्रीगेट टर्नओवर 10 करोड़ क्रॉस हो गया था तो ऐसे केस में बी टू बी सप्लाई अगर आप कर रहे हो या एक्सपोर्ट कर रहे हो तो ऐसे केस में आपको ई इनवॉइस के प्रोविजंस अट्रैक्ट हो जाएंगे बच्चों। मतलब 20 करोड़ से 10 करोड़ की लिमिट कर दी बच्चा, किसके लिए? ई इनवॉइस के लिए बच्चों। और हाँ सर ये हमने पढ़ा था क्या, ई इनवॉइस के प्रोविजंस इन फॉलोइंग केस में एप्लीकेबल नहीं, जैसे एसईजेड यूनिट हो गया बेटा, बैंकिंग कंपनीज वगैरह हो गई, तो इनको जब ये लोग बिल इशू करेंगे उस बिल पे एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा क्या कि साहब हमारे लिए ऑल्दो हमारा aggregate turnover is more than the threshold limit जो बता रखी ई इनवॉइस के लिए बेटा, पर हमारे को एग्जामिनेशन दे रखा है and we are not required to issue the e invoice so that customer परेशान नहीं हो और कस्टमर को उस बिल के बेस पे क्रेडिट मिल जाएगा जो ई इनवॉइस नहीं है फिर भी बेटा। क्लियर? इनको बिल पे डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। प्लस नेक्स्ट अमेंडमेंट आया क्या सर, एनआरटीपी, एनआरटीपी के लिए रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट क्या हो गया बेटा? 13, पहले था 20 तारीख बेटा, चेंज करके कितना कर दिया बेटा 13th of the next month और seventh day after the expiry of the validity period of registration whichever is earlier, उसको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा बेटा। क्लियर? देन सर रिटर्न में कोई गलती होगी रेक्टिफाई करना कब तक कर सकते हो बेटा, जो मैंने पढ़ाया आपको बेटा थर्टीथ नवंबर जो सितंबर महीने था उसको हटा के क्या कर दिया बेटा, thirtieth November actual filing of annual return whichever is earlier. Then sir बोल दिया क्या, अगर आपको करंट पीरियड का जीएसटीआर वन फाइल करना है तो सर जब तक प्रीसीडिंग टैक्स पीरियड का आपने जीएसटीआर वन फाइल नहीं किया आप करंट टैक्स पीरियड का जीएसटीआर वन फाइल नहीं कर सकते। हाँ, कमिश्नर को पावर दिया, गवर्नमेंट को पावर दिया कि वो चाहे तो किसी स्पेशल केस में अलाउ कर देगा, अलग बात है बच्चा। क्लियर। देन सर नेक्स्ट आता है क्या सर, अच्छा सेक्शन नंबर 38 इंसर्ट किया बेटा इन्होंने through finance act 2022। Sir section number 38 कुछ भी नहीं है, सिंपल सर जो जीएसटीआर टू बी था ना बेटा, जीएसटीआर टू बी, अब जीएसटीआर टू बी जो था बेटा ये सब रूल नंबर सेवन और एट ऑफ रूल नंबर सिक्सटी से है बेटा, पर एक्ट का अथॉरिटी नहीं था, तो एक्ट का अथॉरिटी देने के लिए सेक्शन नंबर 38 इंसर्ट कर दिया बेटा, सेक्शन नंबर 38 को रिप्लेस कर दिया बेटा। पहले जो जीएसटीआर टू के लिए हुआ करता था वो अब जीएसटीआर टू बी के लिए हो गया बेटा। अच्छा, इस सेक्शन नंबर 38 में ये भी बता दिया कि जीएसटीआर टू बी के अंदर जो क्रेडिट आ रही है बेटा उसमें हमारे पास पावर है कि हम प्रिस्क्राइब मैनर में बता देंगे कि ये इनएलिजिबल क्रेडिट होगा बेटा। याद आया बेटा? Sir section number 16 sub section 4 की टाइम लिमिट के बाद अगर कोई क्रेडिट आ रही है टू बी के अंदर तो वो एलिजिबल नहीं होगा बेटा। वो पावर सारे दे दिए थर्टी एट के थ्रू, बाकी हमने रेस्पेक्टिव प्रोविजन पढ़े हुए बेटा ऑलरेडी। अच्छा, form note GSTR two B auto generate होता बेटा, ऑटो ड्राफ्टेड नहीं है बेटा, तो ये वर्ड में एक एरर था तो ऑटो जनरेट कर दिया बेटा यहाँ पे सरकार। देन देखिए सर क्या, अगर आपने रिटर्न फाइल करना बेटा तो रिटर्न आप तभी फाइल कर पाएंगे, रिटर्न मतलब थ्री बी रिटर्न आप तभी फाइल कर पाएंगे जब आपने करंट, आपको करंट टैक्स पीरियड का रिटर्न फाइल करना है, तो प्रीवियस टैक्स पीरियड का आपका रिटर्न फाइल होना चाहिए, plus sir current tax period का आपका जीएसटीआर वन भी फाइल हो जाना चाहिए बेटा। मतलब आपने करंट पीरियड का अगर आपने जीएसटीआर वन फाइल नहीं किया तो करंट पीरियड का थ्री बी भी फाइल नहीं कर पाएंगे आप, प्लस पिछले महीने का आपने थ्री बी फाइल नहीं किया तो करंट मंथ का थ्री बी भी फाइल नहीं कर पाएंगे। कुल मिला के सर ऐसा कहानी जमा दिया इन्होंने कि हर महीने का रेगुलरली आपको जीएसटीआर वन और थ्री बी दोनों रेगुलरली फाइल करने पड़ेंगे, नहीं तो सर आप रिटर्न फाइल नहीं कर पाएंगे ना जीएसटीआर वन फाइल कर पाएंगे बच्चों आप। क्लियर। प्लस गवर्नमेंट को पावर दिया कि वो चाहे तो स्पेशल केस में अलाउ कर दे आफ्टर रिकॉर्डिंग रीजंस, वो एक अलग बात है सर। सर फिर एनुअल रिटर्न जिनका टर्नओवर दो करोड़ से कम है बेटा उनके लिए एग्जेम्पशन अभी भी कंटिन्यू बेटा, कोई खास बात नहीं एनुअल रिटर्न के लिए बेटा। सर देन अगर आप रिटर्न फाइल करने में लेट होते बेटा, लेट फाइलिंग फी लगती बेटा, पर यहाँ पे टीसीएस स्टेटमेंट फाइल करने में अगर लेट हो गए तो उनके लिए भी लेट फाइलिंग फी लगेगी, यहाँ पे गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस कर दिया बेटा। TCS statement by ECO file करने में लेट हो गए तो सर इनको भी लेट फाइलिंग फी पे करनी पड़ेगी, पर इनके लिए फी कितना है, rupees hundred per day subject to maximum rupees five thousand under CGST. ध्यान रखना बेटा, गवर्नमेंट ने वो रिड्यूस्ड लेट फाइलिंग फी दी ना बेटा, उसमें टीसीएस वालों के लिए रिड्यूस्ड लेट फाइलिंग फी नहीं है। मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर जैसे अमेजन अगर टीसीएस का स्टेटमेंट फाइल करने में लेट हो गया जीएसटीआर एट तो इसको सौ रुपए per day late filing fee pay करना पड़ेगा सीजीएसटी में बेटा। क्लियर डन सर। फिर क्या था बेटा यहाँ पे जीएसटी प्रैक्टिशनर के लिए, यहाँ पे जीएसटी प्रैक्टिशनर के लिए काम दे रखा था क्या, आप इनवर्ट सप्लाई के स्टेटमेंट फाइल कर सकते हो, पर इनवर्ट सप्लाई का स्टेटमेंट जीएसटी टू तो अभी है ही नहीं बेटा, तो ये वर्ड काम करी तो यहाँ से हटा दिया बेटा, कोई खास अमेंडमेंट नहीं है, कोई ऐसा अमेंडमेंट नहीं है बच्चों। सर फिर आइए बच्चों रिफंड का चैप्टर बेटा, चैप्टर नंबर फोर्टीन। सरकार यहाँ पर अगर आपने रिलेवेंट डेट दो साल के अंदर रिफंड के लिए अप्लाई करना फ्रॉम द रिलेवेंट डेट, दो साल कब से बेटा, रिलेवेंट डेट से दो साल। अगर आपने एसईजेड को कोई गुड्स सप्लाई किया, देखो आपने अगर एक्सपोर्ट किया तो उसके लिए रिलेवेंट डेट दे रखा था, पर अगर आपने एसईजेड को कोई गुड्स सप्लाई किया, एसईजेड की यूनिट या डेवलपर को सप्लाई किया आपने कोई गुड्स या सर्विसेज, तो ऐसे केस में दो साल कब से सर, जिस दिन जिस पर्टिकुलर मंथ में आपने सप्लाई किया था उस मंथ का रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट, रिटर्न फाइल करने का ड्यू डेट जो होगा वहां से दो साल काउंट करेंगे। भले आपको आईजीएसटी का रिफंड क्लेम करना हो या आपने बॉन्ड या एलयूटी साइन किया तो आईटीसी का रिफंड क्लेम करना हो, दो साल कब से बेटा? रिलेवेंट पीरियड के रिटर्न फाइल करने की ड्यू डेट से दो साल काउंट करेंगे बच्चों। ठीक है साहब, आइए बच्चों रिफंड के अंदर अगला और क्या देखा है सर? हाँ जी हाँ, बड़ा ही शानदार पॉइंट देखा बेटा। नेक्स्ट, बस यही था बेटा, ओके सर, बड़ा ही शानदार। सर इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर के रिफंड के फॉर्मूले के लिए बोल दिया क्या सर? इनपुट्स के क्रेडिट का रिफंड मिलता है बेटा अगर आपके इनपुट्स पर rate of tax is higher than the rate of tax on your outward supply of goods या सर्विस बेटा, तो ऐसे केस में your case is fit for inverted duty structure बेटा। अब ऐसे केस में क्या बोल दिया बेटा सर, आपने जितना भी रिफंड लेना बेटा, तो अगर मान लो आपकी मल्टीपल सप्लाई है तो sir turnover of the supply जो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर वाली सप्लाई बेटा divide by adjusted total turnover multiply by net ITC करके जो अमाउंट आएगा ये एलोकेट हो गया किसके लिए? इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर वाले सप्लाई के लिए बेटा। नेट आईटीसी मतलब ITC availed during the relevant period in respect of GST paid on ITC availed on inputs बेटा, ओनली इनपुट्स। क्लियर? अच्छा, अब ये एलोकेट हो गया इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर वाले सप्लाई के लिए बेटा। अब माइनस करेंगे खुद का लायबिलिटी बेटा, अब खुद का लायबिलिटी पे करेंगे केवल इनपुट के लिए, गलत नहीं यार ये तो। तो सर खुद का जो लायबिलिटी आ रहा था बेटा, खुद का जो टैक्स पे करने का लायबिलिटी आ रहा था बेटा, अब वो आईटीसी जो एलोकेट हुआ वो तो इनपुट का एलोकेट हुआ बेटा। अब उसमें से ही खुद का पूरा खुद का लायबिलिटी मतलब इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर, मान लो ये पेंसिल, इस पर रेट ऑफ टैक्स कितना बेटा पांच परसेंट, इसके इनपुट रेट कितना बेटा अठारह परसेंट बेटा। तो इसका जो पांच परसेंट लायबिलिटी है वो क्या केवल इनपुट से यूज करेंगे क्या? इसलिए गवर्नमेंट ने बोल दिया क्या इसका जो लायबिलिटी है सर, इसकी लायबिलिटी को भी आप प्रोपोर्शनेटली एक बार डिवाइड कर लीजिए किसमें, इनपुट्स का ITC divide by total ITC on input and input service बेटा। तो जो प्रोपोर्शनेट इनपुट का आईटीसी इसके लिए यूज आना चाहिए उतना ही लेस कराएंगे इस फॉर्मूला में से, so that remaining amount of ITC आपको क्लेम मिल जाए एज अ रिफंड बेटा। अच्छा, मतलब अगर आपका इनवर्ट सप्लाई इनपुट सर्विसेज भी है तो उनके लिए फायदेमंद है ये वाला, और यहाँ पे रिफंड ज्यादा मिलेगा बेटा इसको। क्लियर? ये मैंने आपको पढ़ा रखा डिटेल के अंदर, अमेंडमेंट लेक्चर के अंदर बच्चा। सर ये यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया हुआ है विथ एग्जाम्पल। ओके सर, आइए नेक्स्ट बात क्या बेटा। अच्छा हाँ, सर्कुलर के अंदर एक सर्कुलर और ऐड कर दिया बच्चों। सर मान लो मैं ट्रेडिंग करता हूं बेटा, मान लो ये जब पेंसिल मैंने परचेज किया था तब इस पर रेट था कितना एटीन परसेंट, अभी इस पर रेट ऑफ टैक्स कितना कर दिया बेटा फाइव परसेंट। तो अगर परचेज पे एटीन परसेंट था, सेल पे फाइव परसेंट हो गया, तो क्या मैंने कोई नया गुड्स बनाया क्या? नहीं, तो केवल change in rate of tax हुआ है, उसकी वजह से आपके इनपुट्स पर रेट हायर है और परचेज पर रेट लोअर है। तो ऐसे केस में भाई साहब this is not the case fit for inverted duty structure, और ऐसे केस में आपको रिफंड नहीं मिलेगा। क्लियर? पर किसी कंसेशनल रेट, स्पेशली कोई नोटिफिकेशन इशू करके कोई कंसेशनल रेट दिया गया है, जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर एक्सपोर्टर को सप्लाई करते हो, जो एक्सपोर्टर डायरेक्ट पोर्ट पे ले जाता है गुड्स और वहां से एक्सपोर्ट करता है बेटा गुड्स, तो वहां पे पॉइंट वन परसेंट टैक्स पे करना पड़ता है बेटा। अब उस वजह से इस पर रेट तो अठारह परसेंट था, अभी भी अठारह है, पर उस स्पेशल नोटिफिकेशन की वजह से मेरी सेल रेट कितना आ रहा है बेटा, 0.1%। तो ऐसे केस में my case will be fit for inverted duty structure, और इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में मेरा केस आता है तो मैं रिफंड क्लेम कर सकता हूं बेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, अगर मेरे गुड्स नील रिलेटेड है या एग्जाम कर दिया बेटा पूरा ही, तो, तो आईटीसी मिलता ही नहीं, रिफंड की बात तो आती नहीं बच्चा। क्लियर? अच्छा, जो गुड्स और सर्विसेज गवर्नमेंट नोटिफाई करी हुई कि यहाँ पे इनके केस में रिफंड नहीं मिलेगा तो वहां नहीं मिलेगा बेटा। क्लियर? आइए बच्चों, अच्छा वो यूआईएन होल्डर्स, इनको रिफंड क्लेम करने का टाइम लिमिट जो 18 महीने का था उसको 2 साल कर दिया बेटा। मतलब जिस क्वार्टर में इन्होंने इनवर्ट सप्लाई लिया है वो क्वार्टर खत्म होने के 2 साल के अंदर ये रिफंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं बच्चों। देन सरकार ध्यान देना बेटा, रिटेल आउटलेट्स सर जो departure area of the international airport beyond the immigration counter जो रिटेल आउटलेट्स है बेटा, उनके लिए जो रूल नंबर 95 ए दे रखा था वो काट दिया। मतलब क्यों? क्योंकि अब उसको एक्सपोर्ट की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। झगड़ा चल रहा था बहुत टाइम से बेटा, अब इनको एक्सपोर्ट की तरह ट्रीट करेंगे तो जीरो रेटेड सप्लाई में कवर हो जाएगा, तो अलग से रूल देने की जरूरत नहीं। जीरो रेटेड सप्लाई के जो प्रोविजन है वही यहाँ पे अप्लाई होंगे बच्चों। सर फिर zero rated supply of goods जो होता है बेटा, उसमें एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स जो होता है बच्चों, एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स में value of export of goods क्या लेंगे, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन ऐड करके बोला क्या, जो आपने वैल्यू डिक्लेयर करी शिपिंग बिल के अंदर FOB value, FOB value declared in the shipping bill या बिल ऑफ एक्सपोर्ट, या फिर जो आपने जीएसटी के अंदर टैक्स इनवॉइस में वैल्यू डिक्लेयर करी है whichever is lower, whichever is lower. सरकार वापस सुनना बेटा, जो वैल्यू आपने डिक्लेयर करी in the shipping bill as the FOB value या value declared in the tax invoice issued in respect of export of goods, sir whichever is lower जो होगा वो वैल्यू लेंगे as a value of export goods बेटा। अच्छा ये जो वैल्यू लेंगे इस वैल्यू को फिर डोमेस्टिक मार्केट की जो, जो like kind of like like goods अगर आपने डोमेस्टिक मार्केट में बेचा होता वो कितने में बेचा होता, उसका 1.5 टाइम्स, और ये जो वैल्यू आई वो विच एवर इज लोअर वो जीरो रेटेड सप्लाई की डेफिनेशन जाएगी, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ था बेटा। सरकार आइए बच्चों नेक्स्ट सर, फिर रूल नंबर 96, अगर आपने कोई गुड्स जो एक्सपोर्ट किया है उस पर अगर आईजीएसटी पे किया और आईजीएसटी का अगर आप रिफंड क्लेम कर रहे हो तो उसके प्रोसेसर में थोड़ा बहुत चेंज था बेटा, वो क्या था मैं तुम्हें थोड़ा हिंट देता बेटा, बहुत खास बात नहीं थी बेटा। सबसे पहली बात बोल दिया क्या, अगर आपने जीएसटीआर 1 जो फाइल किया उसमें एक्सपोर्ट दिखा है और उसमें आपने आईजीएसटी पे किया, और सर जो आपने शिपिंग बिल फाइल किया था बेटा, कस्टम डिपार्टमेंट पोर्टल क्या करता, करता बेटा, इसको मैच करता है। अगर वहां पे कोई मिसमैच आया तो आपको रिफंड तब तक नहीं ग्रांट करेंगे जब तक कि वो मिसमैच रेक्टिफाई नहीं हो जाए। मैचिंग होगा उसके बाद ही रिफंड मिलेगा आईजीएसटी का बेटा। प्लस सर गवर्नमेंट को पावर दिया, कमिश्नर को पावर दिया कि वो आपका जो रिफंड है आईजीएसटी का उसको विथहोल्ड कर सकता है बेटा। और विथहोल्ड करने के कारण क्या था बेटा, कोई डेटा एनालिसिस या रिस्क पैरामीटर से पता पड़ा कि आपके क्रेडेंशियल्स को वेरीफाई करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका रिफंड मिलेगा बेटा, बाद में वरना रिफंड नहीं देंगे बेटा। मान लो आपने फ्रॉड वगैरह किए हुए और आपके डेटाबेस से पता पड़ा क्या मामला गड़बड़ गड़बड़ है और आप आईजीएसटी का रिफंड ले रहे हो बेटा, तो ऐसे केस में क्या करेंगे बेटा, आपका रिफंड विथहोल्ड कर देंगे। रिफंड विथहोल्ड करने के बाद आपका जो ज्यूरिसडिक्शनल जीएसटी ऑफिसर बेटा वहां आपकी फाइल को शिफ्ट कर देंगे बेटा, एंड सर वो प्रॉपरली डॉक्यूमेंट वगैरह सारे वेरीफाई करेगा, क्रेडेंशियल्स वेरीफाई करेगा, उसको लगता है कि मामला सही है तो रिफंड अलाउ होगा, वरना रिफंड अलाउ नहीं होगा। ये मैंने शॉर्टकट में आपको समझाया बच्चों। क्लियर? आइए बच्चों नेक्स्ट, एक सर्कुलर इशू हुआ बेटा। सर्कुलर क्या बोलता बच्चों, देखना ध्यान से।
सर जब आप डीम्ड एक्सपोर्ट करते हो बेटा, अब मान लो डीम्ड एक्सपोर्ट में सप्लायर और रेसिपेंट दोनों में से कोई भी एक पर्सन रिफंड ले सकता है बेटा। अब मान लो रेसिपेंट रिफंड ले रहा है, कौन ले रहा है बेटा? रेसिपेंट अगर रिफंड ले रहा है तो सर रेसिपेंट जब रिफंड लेता है बेटा तो वहां पे प्रैक्टिकल एक इश्यू आ रहा था बेटा कि रिफंड लेने के लिए प्रैक्टिकली क्या करना होता था उसको, पहले उस अमाउंट को इनपुट टैक्स क्रेडिट अकाउंट में क्रेडिट करना पड़ता था बेटा, और फिर उसका रिफंड वो ले सकता था बच्चों। क्लियर? तो केवल वो ऑपरेशनल डिफिकल्टी आ रही थी इसलिए वो आईटीसी अकाउंट में पहले वो अमाउंट ले रहा था फिर उसका रिफंड ले रहा था। तो क्या उसको आईटीसी अवेल्ड मानेंगे? आंसर है नो। ये क्यों बोला मैंने? क्योंकि सर सेक्शन नंबर 17 मतलब रूल नंबर 42 43 याद है बेटा आपको? Sir common input common input service common capital का प्रोपोर्शनल क्रेडिट रिवर्स करना पड़ता है बेटा। तो क्या ये जो आपने केवल रिफंड क्लेम करने के लिए एक बार आईटीसी अकाउंट में पैसा डाला और फिर रिफंड क्लेम किया डीम्ड एक्सपोर्ट के केस में, तो क्या इसको रूल नंबर 42 43 अप्लाई करके प्रोपोर्शनल रिवर्सल करेंगे? आंसर इज नो। पूरा रिफंड लो, बात खत्म बेटा। क्लियर? सेम वे सर हमने जो पढ़ा ना zero rated supply of goods के केस में प्रोपोर्शनेट इनपुट इनपुट सर्विस का रिफंड मिलता है। सर इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर के केस में जो आपने इनपुट पे आईटीसी अवेल किया उसका रिफंड मिलता है। तो आपने डीम्ड एक्सपोर्ट वाला इनवर्ट सप्लाई लिया और केवल रिफंड क्लेम करने के लिए उसको इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में एक बार क्रेडिट किया और फिर उसका रिफंड लिया, तो क्या उसको भी आईटीसी अवेल्ड लेके क्या उसका भी प्रोपोर्शनेट करेंगे बेटा? आंसर इज नो, उसको आईटीसी अवेल्ड मानने का ही नहीं बच्चा। क्लियर? आओ बच्चों, कर हर मैदान फतेह कर देंगे हम फतेह, भारत माता की जय करेंगे सर। आइए बच्चों नेक्स्ट एक सर्कुलर इशू हुआ क्या सर? एक इंस्ट्रक्शन इशू किया डिपार्टमेंट ने अपने ऑफिसर्स के लिए कि आप जब सर्च इंस्पेक्शन वेरिफिकेशन करते हो, इन्वेस्टिगेशन करते हो भाई साहब, उस टाइम पे अगर आपको लगता है मामला गड़बड़ तो आप डिपार्टमेंट असेसी को शो कॉज नोटिस दे सकता है बेटा। फिर शो कॉज नोटिस के बाद में सर वो अपना रिप्लाई देगा, हेयरिंग वगैरह होगी, उसके बाद कंफर्म होगा तो डिमांड ऑर्डर आएगा, डिमांड ऑर्डर के बाद उसके बाद अपील का राइट है बेटा, अपील में भी अगर वो हार गया तब जाके रिकवरी की बात आएगी साहब। आप उसी टाइम पे जब रिकवरी, जब इंस्पेक्शन कर रहे हो तब आप क्या फोर्सफुली उससे रिकवरी कर सकते हो क्या बेटा? नहीं। तो डिपार्टमेंट ने अपने ऑफिसर को इंस्ट्रक्शन दिया कि उस टाइम रिकवरी मत किया करो आप। हाँ, असेसी को अपनी गलती का एहसास हो जाए, वो अगर वॉलंटरली टैक्स पे करना चाहे उस टाइम पे विद इंटरेस्ट विद पेनल्टी वो पे करे, हमें कोई दिक्कत नहीं सर, पर आप उससे उस टाइम पे रिकवरी नहीं कर सकते without following this entire procedure बेटा। आओ बच्चों सर अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते बच्चा हम। सर एक बड़ा ही सुंदर सर्कुलर, अगेन इस पे लिख देना क्या, very very important and sir very very good circular, ये एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकता है। बोगस बिल वाला केस बेटा। सर मैं आपको शॉर्टकट में यहाँ समझाता हूँ मस्त तरीके से। सर मान लो यहाँ पे लेता हूँ सर ये पूरा circular. Sir bogus bill issue किया मिस्टर ए ने, किस पे? मिस्टर बी पे। ये केस नंबर वन बताना बेटा मैं आपको। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बोगस बिल इशू किया, मिस्टर ए ने एक्चुअली कोई सप्लाई नहीं किया और मिस्टर बी ने क्या किया बेटा, अपनी लायबिलिटी को पे करने के लिए उस आईटीसी को यूज कर लिया बेटा, बोगस बिल वाले आईटीसी को यूज कर लिया बेटा। केस नंबर वन ये था बेटा। तो पहली बात ए पे कितना पेनल्टी, बी पे कितना पेनल्टी, क्या प्रोविजंस लगेंगे, वो इस सर्कुलर ने समझाया। सबसे पहली बात, सिंस ए ने एक्चुअली कोई सप्लाई नहीं किया तो लेवी नहीं हुआ, लेवी नहीं हुआ तो लायबिलिटी नहीं आई, लायबिलिटी नहीं आई तो सेक्शन नंबर 73 74 की बात नहीं आएगी, क्योंकि 73 74 की बात कब आती है बेटा, short payment non payment, short levy non levy के केस में बात आती है। इस केस में शॉर्ट लेवी नॉन लेवी है ही नहीं बेटा, टैक्स लगता ही नहीं है। क्लियर? तो ऐसे केस में पेमेंट की बात आती ही नहीं बेटा, इसलिए 73 74 नहीं लगेगा। पर इसने ऑफेंस के अंडर सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर 2 बेटा, आइटम नंबर 2 बेटा। क्लियर सर? वो याद है ऑफेंसेस पेनल्टीज के चैप्टर में जो फर्स्ट सेक्शन दे रखा है 122 सेक्शन नंबर, उसमें बहुत सारे ऑफेंसेस दे रखे बेटा, लिस्ट ऑफ ऑफेंस, ये ऑफेंस उसने किया है और वहां पे दे रखा है क्या, 100% of tax involve is the penalty बेटा। क्लियर? ये पेनल्टी लगेगा। मान लो 10 लाख का बिल था, उस पर जीएसटी था 1,80,000 बेटा, तो 1,80,000 का पेनल्टी इस मिस्टर ए को पे करना पड़ेगा। अब कहानी आती क्या बी, अब तेरा क्या होगा कालिया सर, तो यहां बोल दिया क्या मिस्टर बी ने क्या किया बेटा, उस बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया, तो सर सेक्शन नंबर 16 सब सेक्शन 2 बोलता है क्या, आपको गुड्स और सर्विस और बहुत रिसीव होना चाहिए तब क्रेडिट ले सकते हो बेटा। आपने तो केवल बिल के बेस पे क्रेडिट ले लिया बेटा, बोगस बिल के बेस पे, तो सर आपने रॉन्ग आईटीसी अवेल किया। फिर आपने अपनी एक्चुअल लायबिलिटी को पे करने के लिए उस आईटीसी को यूज किया, मतलब आपने शॉर्ट पेमेंट ऑफ टैक्स किया बेटा। 1,80,000 का आपने क्रेडिट लेके उसको यूज किया, शॉर्ट पेमेंट ऑफ टैक्स किया, 74 में फंस गया बेटा। Your intention was to evade the tax, तो सेक्शन नंबर, सेक्शन नंबर 74 की पेनल्टी लगेगी सर। क्या लगेगी सर? सेक्शन नंबर 74 की पेनल्टी लगेगी। और सेक्शन नंबर 74 की पेनल्टी क्या बोलता है बेटा, 100% of tax involved is the penalty का अमाउंट बेटा। हाँ है ना भाई, क्लियर? ये लगेगा। प्लस सिंस ये ऑफेंस सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 1 उसके क्लोज नंबर 7 में भी कवर है बेटा। कहां कवर है बेटा? क्लोज नंबर 7 में भी कवर है ये वाला ऑफेंस बच्चों। पर, पर यहां बोल दिया क्या सर, सेक्शन नंबर 74 अगर लग रहा है, क्या लग रहा है बेटा, सेक्शन नंबर 74 अगर आपके लिए लग रहा है, तो एक सेक्शन नंबर 75 में बात कही क्या, अगर कोई पेनल्टी सेक्शन नंबर 73 या 74 की लग गई तो सर किसी और प्रोविजन ऑफ द एक्ट का कोई पेनल्टी आप पे नहीं लगेगा, इसलिए यही पे पेनल्टी लगेगा, ये वाला पेनल्टी इसके केस में नहीं लगेगा। क्लियर? ये था आपका केस नंबर 1। अब मैं बनाता हूं केस नंबर 2 बेटा। तो केस नंबर 1 अब बन रहा है केस नंबर 2। ए ने क्या किया बेटा, बोगस बिल दिया किसको, बी को। बी ने क्या किया, केवल वो बोगस बिल आगे पास ऑन कर दिया किसको, सी को। मतलब ए ने बी को बोगस बिल दिया, उस बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया बी ने, बी ने भी आगे बोगस बिल इश्यू किया किसको, सी को, और सी ने एक्चुअल लायबिलिटी पे करने के लिए उस बोगस बिल को यूज किया बेटा। क्लियर? अच्छा, तो ए पे कितना पेनल्टी है ये हमने बात कर ली बेटा, 100% टैक्स इन्वॉल्व बेटा। सी पे कितना पेनल्टी लगेगा, ये सेक्शन नंबर 74 का पेनल्टी लगेगा बेटा, हमने बात कर ली बच्चों। क्लियर? इस पे 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर 7 नहीं लगेगा। अब बी पे कितना पेनल्टी लगेगा बेटा, देखो बी ने दो काम किए बेटा। बी ने बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लिया है और बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट पास ऑन किया है। क्लियर? तो सर सिंस इसने एक्चुअली सप्लाई नहीं किया, एक्चुअल सप्लाई नहीं किया तो 73 74 में कवर नहीं होगा, नहीं होगा क्योंकि short payment, non payment, short levy, non levy, arrears refund में कवर नहीं हो रहा है, क्योंकि लेवी नहीं हुआ टैक्स इसलिए। पर सिंस इसने ऑफेंस किया है, बोगस बिल इशू किया, इसलिए सेक्शन नंबर 72, सॉरी 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर 2 जो इस पे पेनल्टी लगी थी बेटा ये वाली, वो इस पे भी लगेगी बेटा, प्लस इस पे एक पेनल्टी और लगेगा बेटा 122 सबसेक्शन 1 क्लोज नंबर सेवन वाला बोगस बिल इश्यू करने वाला पेनल्टी बेटा, बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लेने वाला बेटा पेनल्टी बेटा। क्लियर? ये इस केस में क्यों नहीं लगा था बेटा? क्योंकि यहाँ 74 लग रहा था बेटा, मतलब बी पे इन दोनों प्रोविजन का पेनल्टी लग जाएगा 100% टैक्स इन्वॉल्व इस क्लोज की वजह से और 100% टैक्स इन्वॉल्व इस क्लोज की वजह से 200% पेनल्टी लग जाएगा बी पे बेटा, बैंड बच जाएगी सर इसकी। ये दुआ करेगा काश में 74 में कवर होता बेटा। क्लियर? तो एक बार ही पेनल्टी लगता है बच्चा कम से कम। क्लियर? दोनों बैंड बच जाएगी नहीं इसकी बेटा। प्लस सर एक चीज और ध्यान रखना इन दोनों केस में, इनके पीछे जो मास्टरमाइंड है बेटा, जो कंसल्टेंट है जिसने ये सारा काम करवाया है बेटा, क्लियर, उसके लिए सेक्शन नंबर 122 सबसेक्शन 1A का पेनल्टी अलग से लगेगा, क्योंकि जो पर्सन जिसकी इंस्टेंसेस पे ट्रांजैक्शन हुए and who has the return the benefit out of the such transaction shall also be liable to penalty of 100% of the amount of benefit involved in this case बेटा। क्लियर? प्लस ध्यान देना बेटा, अगर यहाँ पे amount of tax involved exceeding rupees 5 crore हो जाता है तो 5 साल तक की जेल बेटा, याद आया बेटा? अगर amount more than rupees 1 crore up to rupees 2 crore है तो 1 साल तक की जेल, 2 करोड़ से ज्यादा पर अप टू रुपीज 5 करोड़ है तो 3 साल तक की जेल, और मोर देन रुपीज 5 करोड़ तक का टैक्स इन्वॉल्व है तो 5 साल तक की जेल के प्रोविजन भी हो सकते हैं बच्चों इसमें। क्लियर? और बोगस बिल के बेस पे क्रेडिट लेना सर, बोगस बिल इश्यू करना, ये पता है अगर एक्सीडिंग 5 करोड़ का टैक्स अमाउंट इन्वॉल्व हो जाता है तो this is cognizable and non bailable offence, ध्यान रखना बच्चों ये बात। क्लियर? ये पूरी कहानी खत्म होती है। अब आओ बच्चों, बहुत ही शानदार पॉइंट था बेटा, एग्जाम में एग्जाम एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है बच्चा। सर इसी के साथ जीएसटी के सारे अमेंडमेंट खत्म होते हैं। अब आइए बच्चों, थोड़ा सा पॉइंट बचा है इसके रिगार्डिंग, कस्टम के रिगार्डिंग। सर इंपोर्टेशन एक्सपोर्टेशन बोल दिया क्या, इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर, सर आपको पता है क्या कस्टम्स के अंदर भी इलेक्ट्रॉनिक, सर जीएसटी में जैसे कॉमन पोर्टल वैसे ही कस्टम का भी कॉमन पोर्टल इन्होंने डेवलप कर दिया बेटा, कस्टम्स का भी पोर्टल इन्होंने डेवलप कर दिया icegate.gov.in बेटा, I C E G A T icegate.gov.in, वहां पे भी electronic credit ledger, electronic cash ledger implement कर दिया बेटा। पर इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के एप्लीकेबिलिटी को इन्होंने एक्सटेंड कर दिया टिल 29th ऑफ नवंबर 2022, उसके बाद देखेंगे बेटा, वैसे बताता हूं नॉलेज के लिए, उसके बाद भी इन्होंने एक्सटेंड किया है बेटा। तो कुल मिलाकर के इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के sir all categories of goods, all classes of persons को एग्जाम कर दिया, clear from the provisions of section 51A, electronic cash ledger applicable नहीं होगा, 29/11/2022 के बाद अप्लाई होगा बेटा। क्लियर? डन। अच्छा फर्दर ये नोटिफिकेशन देके बोल दिया क्या कि अगर आप सर ऐसे किसी पोर्ट से कोई गुड्स इंपोर्ट करो जहां पे कस्टम्स ऑटोमेटेड सिस्टम है ही नहीं बेटा, तो वहां पे आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के प्रोविजन अप्लाई नहीं होंगे बेटा। आप अकम्पनीड बैगेज ला रहे हो तो, तो इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के प्रोविजन अप्लाई नहीं होंगे। ये बात करूं मैं 30 नवंबर या उसके बाद वाली बेटा। Clear? And sir other than those making payment of duty of customs, IGST, GST compensation, interest, penalty, late fee, other amount. Clear? इनके अलावा अगर कोई टैक्स पे करना है, कोई और अमाउंट पे करना है under on import of goods या एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स, तो आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर की जरूरत नहीं बेटा। पर ये अमाउंट पे करने के लिए अल्टीमेटली ये अमाउंट पे करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर यूज करना पड़ेगा 30 नवंबर या उसके बाद बेटा। पर अकम्पनीड बैगेज है तो कोई दिक्कत नहीं बेटा, बैगेज के केस में तो आप वहां पे पैसेंजर आउट ऑफ इंडिया से आया, टैक्स बनता वही पे क्या बात करता बेटा, भले कैश लेजर नहीं चलेगा बेटा। या किसी ऐसी पोर्ट से आप इंपोर्ट करो जहां कस्टम्स ऑटोमेटेड सिस्टम नहीं है तो कैश लेजर के थ्रू पे नहीं करोगे चल जाएगा बच्चों। क्लियर? किसी और मोड से पे करना पड़ेगा बेटा। भारत माता की जय। कोई खास अमेंडमेंट नहीं, ये पूरा सर पॉइंट खत्म होता है। अब आइए बच्चों, फिर आता है क्या sir, chapter number 33 exemption refunds and audit. Sir ये rules import of goods at concession rate of duty और for specified end use rules 2022, ये पूरे रिप्लेस हुए बच्चा। मैं आपको समझाता हूँ बेटा खास बात क्या है इसके अंदर। मान लो मैंने कोई गुड्स इंपोर्ट किया और वो गुड्स इंपोर्ट जो किया उस पर कस्टम्स एग्जेम्प्ट है, कंडीशनल एग्जेम्पशन क्या है सर, कोई पर्टिकुलर यूज माना चाहिए बेटा। मान लो प्लास्टिक का इंपोर्ट किया, क्यों, मार्केट बनाने के लिए, तो प्लास्टिक पे टैक्स एग्जेम्प्ट है, अदरवाइज प्लास्टिक पे एग्जेम्प्ट नहीं है। Second thing specified end use, मान लो मैंने प्लास्टिक इंपोर्ट करके प्लास्टिक पे कस्टम एग्जेम्प्ट है, अगर वो आपने 100% ईओयू को सप्लाई किया, एक एग्जांपल दे रहा हूं बेटा मैं आपको, क्लियर, और वो पर्सन इसको एक्सपोर्ट में काम लेगा तो आप अगर उसको सप्लाई करो तो एग्जेम्पशन मिल जाएगा, वरना एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा बेटा। क्लियर? या आपने इस यूज के लिए इंपोर्ट किया तो ही इंपोर्ट कर सकते हो, वरना इंपोर्ट ही बैन है सर उस गुड्स का। तो वहां पे ये रूल्स अप्लाई होंगे, और रूल्स अगर अप्लाई होंगे तो प्रोसीजर क्या होगा बेटा। सबसे पहली बात सर, मेरे को सर वन टाइम इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। अच्छा सारा ऑनलाइन कर दिया सिस्टम बेटा। सर मेरे को, मेरे मैं कहूं बेटा, मान लो उदयपुर राजस्थान में बेटा सर मैंने इंपोर्ट किया मुंबई से बेटा कोई गुड्स, या किसी भी इंडिया के पोर्ट से इंपोर्ट किया, तो सबसे पहले इंपोर्ट करने से पहले मेरे को एक वन टाइम इंफॉर्मेशन मेरे जुरिस्डिक्शनल कस्टम ऑफिसर को, जो मेरा जुरिस्डिक्शनल एसीडीसी बेटा सर मेरे को ऑनलाइन इंफॉर्मेशन देना पड़ेगा। सर पहले क्या होता था, फिजिकल फॉर्म जाता था बेटा, ले, लेके जाता मैं, अब ऐसा नहीं है। अब मेरे को डायरेक्ट जो कॉमन पोर्टल है बेटा आइस गेट, वहां पे एक फॉर्म होगा, फॉर्म नंबर IGCR 1, वो फाइल करना पड़ेगा। उसमें सारी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, मेरा नाम एड्रेस वगैरह क्या है, कौन सी गुड्स बना रहा हूँ, कौन सी गुड्स काम आ रही है, इनपुट आउटपुट रेशियो क्या है, क्लियर, मेरे को एग्जिबिशन कौन सा मिल रहा है, सब कुछ मैं इंफॉर्मेशन दूंगा बेटा मैं। सर जैसे ही मैंने इंफॉर्मेशन ऑनलाइन इस फॉर्म के थ्रू फिल कर दी सर, एवरीथिंग अगर ओके मिला डिपार्टमेंट को तो ऑनलाइन मेरे को एक नंबर मिल जाएगा IIN number बेटा, मतलब import of goods at concession rate of duty identification number मेरे को मिल जाएगा। अब सर जब भी फ्यूचर में मैं इंपोर्ट करूंगा बेटा गुड्स को, सर पहली बात तो ये इंपोर्ट करने से पहले, पहले मेरे को मेरे जुरिस्डिक्शनल एसीडीसी के पास जाके एक कंटिन्यूटी बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। सर जिस प्रीमाइसेस में मेरा उदयपुर है बेटा, उदयपुर का जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर के पास जाके मेरे को कंटिन्यूटी बॉन्ड साइन करना, करना पड़ेगा, अलॉन्ग विद सिक्योरिटी और श्योरिटी मेरे को देना पड़ेगा सर। क्लियर? अब साहब उस बॉन्ड में लिखूंगा कि कल को मैंने जिस पर्पस के लिए इंपोर्ट किया उस पर्पस के लिए अगर यूज नहीं किया तो मैं टैक्स पे करूंगा with interest along with sir duty pay करूंगा, जो मेरे को एग्जाम हुई थी वो मैं पे करूंगा with interest 15% per annum interest बेटा। या स्पेसिफाइड एंड यूज के लिए इंपोर्ट करी उस पर्पस के लिए मैंने यूज नहीं किया तो जितना वैल्यू ऑफ गुड्स था उतना मैं पेनल्टी पे करूंगा साहब। सर प्लस अब जब भी गुड्स इंपोर्ट करना है, ये तो इंपोर्ट करने से पहले ही कहानी होगी। अब इंपोर्ट करना है तो बिल ऑफ एंट्री के अंदर क्या करूंगा बेटा, सिंपल सा मेरा जो आईएन नंबर में कोई इश्यू हुआ वो clear plus continuity bond number में लिख दूंगा बिल ऑफ एंट्री के अंदर। डायरेक्ट कस्टम ऑफिसर के पास मेरे को जाने की जरूरत है ही नहीं साहब, वो डायरेक्ट जैसे ही आईएन नंबर देखेगा मेरा, कंटिन्यूटी बॉन्ड नंबर देखेगा, वो मेरी गुड्स को अलाउ कर देगा एट द कंसेशन रेट, या जो भी बेनिफिट मेरे को था वो अलाउ हो जाएगा साहब। एंड उतने अमाउंट का, जितना अमाउंट का कस्टम मेरा एग्जेम्प्ट हुआ उतने अमाउंट से मेरा कंटिन्यू बॉन्ड क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा बच्चों। क्लियर? इस तरह से ऑटोमेटिक गुड्स आ गया बेटा। अब गुड्स आ गया, एग्जेम्पशन ऑटोमेटिक मिल गया बच्चों, ऑटोमेटिकली मेरा क्या हो जाएगा बेटा, कस्टम्स ऑटोमेटिक सिस्टम के थ्रू कंटिन्यू बॉन्ड में वो अमाउंट ऑफ एग्जेम्पशन डेबिट हो जाएगा बच्चों। फिर अब जब मैं गुड्स लाऊँगा उसके मेरे को प्रॉपर रिकॉर्ड्स मेंटेन करना पड़ेंगे, कोई खास बात नहीं बच्चों। प्लस मेरे को मंथली बेस पे एक रिटर्न फाइल करना पड़ेगा in form number GST IGCR 2। Sir monthly base पे फाइल करना पड़ेगा tenth of the next month तक बच्चा, हाँ है ना भाई। अच्छा सॉरी सॉरी, ये जीएसटी जीएसटी आईजीसीआर 2 जो बेटा ये क्या है, अगर मान लो मैंने गुड्स मंगाई, इंपोर्ट किया तो 1 लाख यूनिट सर, पर एक्चुअली मेरे को रिसीव हुआ कितना, 75,000 यूनिट ही रिसीव हुआ मेरे को, शॉर्ट लैंडिंग हुआ गुड्स का बेटा, नॉन रिसीट या शॉर्ट रिसीट हुआ है, तो उसका इमीडिएटली इंफॉर्मेशन दे दूँगा डिपार्टमेंट को in form number GST IGCR 2, so that sir पता पड़ा आई 75,000 यूनिट ही बेटा, अब डिपार्टमेंट मेरे से 1 लाख का हिसाब मांग रहा है, मेरे पास मिलेगा कैसे बेटा, तो मैं इमीडिएटली इंफॉर्मेशन दे दूँगा। पर सर अगर मैंने सर गुड्स आगे बेटा मेरे पास 75,000 आ गई बेटा, तो 75,000 के हिसाब से एग्जेम्पशन मेरे को मिलेगा, उतना ही मेरा बॉन्ड अकाउंट से पैसा डेबिट होगा बेटा। अब जितना मैंने गुड्स यूज किया उसका मंथली स्टेटमेंट फाइल करूँगा tenth of the next month तक in form number GST IGCR 3 बेटा। पर गवर्नमेंट ने अलाउ कर दिया क्या? अच्छा सुनो बेटा, जैसे ही मैं स्पेसिफाइड पर्पज के लिए यूज करता हूं वो बताऊँगा कैसे, मैं आईजीसीआर 3 के थ्रू बताऊँगा बेटा, वो tenth of the next month तक फाइल करना मेरे को बेटा। अब जैसे ही मैंने स्पेसिफाइड पर्पज के लिए यूज कर लिया गुड्स को सर, उतने अमाउंट से मेरा बॉन्ड क्या हो जाता है, रिक्रेडिट हो जाता है बेटा, कंटिन्यू बॉन्ड अमाउंट वापस से रिक्रेडिट हो जाएगा बेटा। पर सर मेरे को बॉन्ड अकाउंट अकाउंट में पैसा भी चाहिए, रिक्रेडिट कराना है, तो मंथ के बीच में भी sir in form number IGCR 3A month के बीच में भी कभी भी मैं क्या कर सकता हूँ बेटा, ये आईजीसीआर 3A फाइल करके अपना रिटर्न फाइल कर सकता हूँ बच्चा मैं, और इमीडिएटली मेरा अमाउंट क्या हो जाएगा, बॉन्ड अकाउंट रिक्रिएट हो जाएगा बेटा, उतने अमाउंट के लिए जितना अमाउंट मैं ऑलरेडी यूज कर चुका हूँ, जितने गुड्स को मैं स्पेसिफाइड यूज के लिए यूज कर चुका हूँ बच्चों। क्लियर? ये एक फैसिलिटी और अलाउ कर दी इस बार अमेंडमेंट करके बच्चों। अच्छा जॉब वर्कर के गुड्स भेजनी है बेटा, भेज दो, कोई दिक्कत नहीं, सेम सिस्टम है, कोई अमेंडमेंट नहीं हुआ बेटा, 6 महीने में गुड्स वापस आ जाना चाहिए बेटा, प्रॉपर रिकॉर्ड्स रखने पड़ेंगे, और जॉब वर्कर की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी बेटा, प्रिंसिपल की बच्चा हमेशा। ओके सर, अब अगर मेरे को गुड्स अपने दूसरी यूनिट पे भेजना है बेटा, तो मैं ब्रांच ट्रांसफर भी कर सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सेम प्रोसीजर जो जॉब वर्कर का वो यहाँ पे भी बेटा, बस यहाँ पे 6 महीने का लिमिट नहीं दे रखा बच्चों कि 6 महीने में गुड्स आ जाना चाहिए, ऐसा नहीं ले रखा है। क्लियर? वही से भेज दे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं बेटा। Sir then procedure for supplying imported goods to end user recipient बेटा। सर मान लो मैंने कोई गुड्स इंपोर्ट किया 100% ईयू को सप्लाई करने के लिए बेटा, और उसके लिए मेरे को एग्जेम्पशन दे रखा है या अलाउ कर रखा बेटा, तो ऐसे केस में जैसा जॉब वर्कर मैंने बताया कि आपको गुड्स लानी पड़ेगी, लाए जब भेज रहे हो बेटा under the cover of e-way bill या या आपको इनवॉइस के थ्रू भेजना पड़ेगा बच्चों। क्लियर? वो सेम प्रोसीजर बच्चा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं बेटा। देन री एक्सपोर्ट और क्लियरेंस ऑफ द अनयूटिलाइज्ड और डिफेक्टिव गुड्स बेटा। सर 6 महीने में जब मैंने इंपोर्ट किया उसके 6 मंथ में अगर गुड्स यूज नहीं आए, एक्सेस क्वांटिटी इंपोर्ट कर ली, या goods were found to be defective, या सर जो मंगाए वो नहीं थे बेटा, तो ऐसे केस में मैं क्या कर सकता हूं, या तो उसको री एक्सपोर्ट कर दूँ या डोमेस्टिक मार्केट में बेच दूँ बेटा। अगर री एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो कोई तकलीफ नहीं, कोई टैक्स पे करने की जरूरत नहीं, कोई एग्जेम्पशन विड्रॉ नहीं होगा। बस कंडीशन क्या है, जिस वैल्यू में इंपोर्ट करी एटलीस्ट मिनिमम उतनी वैल्यू में आपको री एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, उससे कम वैल्यू में आप री एक्सपोर्ट नहीं कर सकते। हाँ, अगर डोमेस्टिक मार्केट में बेच रहे हो तो सर आपने सर जितना कस्टम का बेनिफिट लिया था उस टाइम पे उतना एग्जेम्पशन गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा along with interest 15% per annum, simple interest number of days के हिसाब से बेटा। पर हाँ, 6 महीने के अंदर बेटा आपको क्या करना पड़ेगा, या तो री एक्सपोर्ट करना पड़ेगा या डोमेस्टिक मार्केट में बेचना पड़ेगा। पर कमिश्नर के पास पावर है कि वो चाहे तो फर्दर 3 महीने का एक्सटेंशन और दे सकता है, ये इस बार नया ऐड हुआ है। प्लस सर अगर कोई गुड्स के लिए जो आपने इंपोर्ट किया था, जिसके लिए आपने इन रूल्स का बेनिफिट लिया था बेटा, उन गुड्स के नोटिफिकेशन में कोई स्पेसिफाइड टाइम दे रखा बेटा, तो आपको वो within that specified time period in goods को यूज करना पड़ेगा या फिर एक्सपोर्ट करना पड़ेगा बच्चा। क्लियर? पर अगर वो स्पेसिफाइड टाइम लिमिट नहीं दे रखा तो ऐसे केस में 6 महीने का टाइम लिमिट देखा जाएगा, which case can be extended for further 3 more month बेटा। ओके डन। सरकार अब अगर मान लो सर कोई कैपिटल गुड्स था बेटा, इसका क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में बेटा, सर लास्ट टर्म में आया था बेटा ये, अगर कोई कैपिटल गुड्स आपने इंपोर्ट किया था, यूज किया और थोड़ा टाइम बाद आप बेच रहे हो बेटा, तो सर जो आपने कस्टम का बेनिफिट लिया था अब क्या करेंगे बेटा, वो विड्रॉ होगा बेटा, पर पूरा विड्रॉ नहीं होगा, प्रोपोर्शनेट। तो डेप्रिशिएटेड वैल्यू क्या क्या होगी बेटा सर, 4 3 3 2.5 2.5 एंड 2% पर क्वार्टर या part of the quarter, first year, second year, third year, fourth year, fifth year and sixth year onward बेटा। ये परसेंटेज ऑफ रिडक्शन है बेटा, इतना रिड्यूस करेंगे, रिमेनिंग अमाउंट जो आएगा उतना आपको पे करना पड़ेगा अलोंग विद इंटरेस्ट। और ये जो क्वार्टर्स आपको काउंट करना बेटा, ये क्वार्टर कब से, जब आपने मशीन को पुट टू यूज किया वहां से काउंट होंगे बेटा, और पार्ट ऑफ द क्वार्टर भी पूरा क्वार्टर काउंट किया जाएगा जाएगा बेटा। जिस दिन पुट टू यूज किया है वहां से क्वार्टर काउंट होंगे बेटा। क्लियर? ध्यान रखना कस्टम के अंदर जीएसटी जैसे क्वार्टर काउंट नहीं होते बेटा। <coughs> 14 फरवरी को मशीन यूज में काम होना चालू हुई तो 14 फेब से एक क्वार्टर काउंट होगा बेटा, 14 फेब से 13 मार्च, 13 अप्रैल और 13 मई को एक क्वार्टर पूरा होगा बेटा। अब फिर आगे वाला क्वार्टर अगर पार्ट ऑफ द क्वार्टर है बेटा तो दो क्वार्टर काउंट हो जाएंगे बच्चों। क्लियर? अदरवाइज ये वाला पूरा क्वार्टर एक तरह से, इस तरह से काउंट होगा बच्चों। क्लियर? डन। सरकार फिर अगर आपने जिस पर्पज के लिए इंपोर्ट किया था उस पर्पज के लिए आपने यूज नहीं किया तो रिकवरी हो जाएगी बच्चों। स्पेसिफाइड एंड यूजर के लिए आपने गुड्स इंपोर्ट किया था बेटा, आपने उसको सप्लाई नहीं किया, गड़बड़ करी बेटा, सर रिकवरी शुरू हो जाएगा आपके अगेंस्ट बच्चों। क्लियर? डन। सरकार एंड जॉब वर्कर ने अगर कोई गड़बड़ किया तो उसके लिए प्रिंसिपल ही रेस्पॉन्सिबल रहेगा बच्चों, और अगर आपने कोई कॉन्ट्रावेंशन किया तो 2 लाख तक की पेनल्टी लगेगी। क्लियर? ये सारे पॉइंट वही है जो हमने पहले पढ़े थे बच्चों। क्लियर? माहौल सरकार हाँ सर बैंक गारंटी या सिक्योरिटी कितना देना, देना पड़ता है इस केस में बेटा? आप बॉन्ड साइन करते हो ना बेटा, अलॉन्ग द बॉन्ड, बॉन्ड के साथ में आपको सिक्योरिटी या श्योरिटी देनी पड़ती है बेटा। तो यहाँ पे 2 पॉइंट और ऐड किया बेटा। All importers who are nominated agency for the import of gold under India UAE CEPA, तो ऐसे केस में उनको बैंक गारंटी भी नहीं देनी पड़ती है और कोई कैश सिक्योरिटी भी नहीं चाहिए, कोई श्योरिटी भी नहीं चाहिए बेटा। Plus designated banks nominated by RBI as well as public sector undertakings importing under this specific notification, उनको बोल दिया क्या तुमको बैंक गारंटी या कैश सिक्योरिटी देने की जरूरत नहीं है, कोई श्योरिटी भी नहीं चाहिए। पर कुछ कंडीशन क्या है कि सर आपने कोई डिफॉल्ट वगैरह नहीं किए होना चाहिए बेटा। अगर आपने डिफॉल्ट वगैरह किए तो सर ऐसे केस में आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा, साथ में सिक्योरिटी देनी पड़ेगी बच्चों। नॉर्मल जो सिक्योरिटी थी नॉर्मल लोगों के लिए वो आपको भी देनी पड़ेगी बच्चों। क्लियर डन। अच्छा, बॉन्ड डेबिट वैल्यू कितना होता है बेटा? जितना ड्यूटी फॉरगोन, जितना ड्यूटी माफ हुआ उतना उसको बोलेंगे ना बॉन्ड डेबिट वैल्यू बेटा। क्लियर। एंड अगर मान लो कोई गुड्स बैन थी बेटा, आपने गुड्स इंपोर्ट ही नहीं, नहीं कर सकते, पर हाँ इस पर्पज के लिए काम आएगा तो इंपोर्ट कर सकते हो बच्चों आप। तो ऐसे केस में कस्टम एग्जाम नहीं हुआ बेटा, वो गुड्स का इंपोर्ट ही बैन था, बैन था, वो अलाउ किया, तो असेसेबल वैल्यू जो होगा उसको बोलेंगे क्या? Bond debit value for the purpose of bond amount बेटा। क्लियर, ठीक साहब, क्लियर। सरकार ये आपका कस्टम का अमेंडमेंट खत्म होता है। अब फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के बारे में बात कर लेते हैं सर, लास्ट दो मिनट लगेंगे सर मेरे को। मान लो पहली बात तो ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 2015-2020 होती, उसी को एक्सटेंड कर दिया कब तक? 31 मार्च 2023, जो आपके एग्जाम के लिए ही एप्लीकेबल होगा बच्चों। प्लस सर आपने सुना होगा एडवांस ऑथराइजेशन में <coughs> कब एडवांस ऑथराइजेशन में आपने कोई गुड्स इंपोर्ट किया है तो all types of custom exempt including 3739। और हाँ पहले था क्या 3739 एक लिमिट तक ही एग्जाम किया था, इस दिन तक ही एग्जाम रहेगा, पर इन्होंने वो टाइम लिमिट हटा दी बेटा और बोल दिया क्या अगर आपने एडवांस ऑथराइजेशन के थ्रू कोई भी गुड्स अगर इंपोर्ट किया तो हमेशा ही 3739 माफ रहेगा, दिमाग खराब मत करना बेटा। क्लियर। सेम वे आगे हम ईपीसीसी स्कीम देखेंगे बेटा, देख लेते चल पहले पहले ईपीसीसी स्कीम देख लो सर। ईपीसीसी स्कीम के अंदर आपने कोई मशीन को अगर इंपोर्ट किया है तो वहां पे भी 3739 माफ था बेटा, और 3739 का टाइम लिमिट एक्सपायर, टाइम लिमिट जो था वो हटा दिया बेटा। मतलब अगर आपने कोई मशीन इंपोर्ट करी तो उस पर all type of custom exempt including 3739, कोई दिक्कत नहीं, 3739 पे करने की जरूरत नहीं है। लास्ट अमेंडमेंट देख लीजिए बेटा आप सर, रोडटेप स्कीम बेटा, scheme for remission of duties and taxes on exported product, RoDTEP scheme बच्चों। सर यहाँ पे क्या था बेटा, सर आपने रोडटेप स्कीम के थ्रू अगर आपने कोई गुड्स एक्सपोर्ट किया और ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट इश्यू करा दिया बेटा, तो आपको ई स्क्रिप्ट जनरेट करना पड़ता है sir. And that e script की वैलिडिटी कितनी होती थी सर? जिस दिन से वो ई स्क्रिप्ट जनरेट हुआ वहां से 1 ईयर था बेटा, पर इसको एक्सटेंड करके कितना कर दिया बच्चों, 2 इयर्स। मतलब ई स्क्रिप्ट का वैलिडिटी पीरियड कितना होगा सर, 2 साल का रहेगा बेटा। सर जिस दिन ई स्क्रिप्ट जनरेट हुआ वहां से 2 साल के लिए वैलिड रहेगा और 2 साल में आप उसको यूज करो, क्लियर हो जाएगा सबका, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा आप किसी को ट्रांसफर भी कर सकते हो, but transfer of the e script will not extend the period of validity of e script बच्चा। अच्छा प्लस एक और अमेंडमेंट क्या है इसके अंदर बेटा, अगर कभी भी कभी आपको सर ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट जो मिली है वो मान लो कभी बाद में पता पड़ा कि गलत मिल गई बेटा, एक्सेस मिल गई बच्चों आपको, या बाद में आपका फॉरेन करेंसी रियलाइज नहीं हुआ, तो ऐसे केस में जितना अमाउंट का फॉरेन करेंसी रियलाइज नहीं हुआ या जितना एक्सेस आपको, अ, ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट इशू हुई थी वो आपसे रिकवरी की जाएगी बेटा, हाँ है ना। और हाँ अगर आपने उस ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट को किसी को बेच दिया तो पहले पता क्या लिखा था, हम ट्रांसफरी से भी रिकवरी कर सकते हैं। अब उस बेचारे ट्रांसफरी की क्या गलती यार, उसका क्या फॉल्ट, उसने तो बोनाफाइडली उस ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट को परचेज के पैसा देके बेटा, तो रिकवरी हमेशा किससे करी जाएगी बेटा, अमेंडमेंट कर दिया और बोल दिया क्या, जिसको ओरिजिनली हमने ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट इशू करी थी बेटा, गलती उसकी, उसको फॉरेन करेंसी रियलाइज नहीं हुआ है, गलती उसकी, उसको एक्सेस, अ, ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट इशू किया, तो सर हम उसी से रिकवरी करेंगे, हम ट्रांसफर से रिकवरी नहीं करेंगे अगर उसने बोनाफाइडली परचेज करी थी तो बेटा। क्लियर। एंड अगर मान लो Sir during the pendency of the proceedings उसका एग्जिस्टिंग ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट क्या हो जाता है, सस्पेंड हो जाता है बेटा। तो सस्पेंड भी किसका होगा बेटा, जो ओरिजिनली जिसको ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट इश्यू हुई थी उसी के लिए सस्पेंशन होगा बेटा। जो ट्रांसफर बेचारा जिसने परचेज करा था ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट मेरे से बोनाफाइडली, उसके लिए कभी भी ये विड्रॉ नहीं होगा, ये कभी भी सस्पेंड नहीं होगा, उसको क्यों परेशान करें हम बेटा, क्लियर। तो इफेक्ट ऑफ एनालिसिस क्या बेटा, due to defaults of the exporter, no action that is recovery or suspension of duty credit scrip can be taken against the transfer holder of the scrip. इसी के साथ भारत माता की जय। ये सारे amendment GST as well as customs, sir ये मैंने कोशिश की आपको रिवाइज कराने का। सर लगभग लगभग वन आवर, लगभग लगभग हो रहा है कितना, one hour twenty minutes. I hope sir जो हमारे लगभग आठ घंटे के लेक्चर थे सर ये पूरा आपका रिवाइज हो जाएगा and this will be helpful for your exams. माहौल बनाइए, all the best, we all are with you, हमारी सारी दुआएं आपके लिए सर। सर ध्यान दीजिए सर, ये मौका आपको भगवान ने दिया है एग्जाम देने का, सर इसको पूरा भुना दीजिए एंड बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए, क्योंकि सर मैंने ऊपर क्या लिखा है सरकार, इधर देखिए पूरा ध्यान मेरी तरफ सर। सर क्या लिखा है, believe in yourself, everything is possible. Sir हमको जो जन्म मिला है, इंसान का जन्म मिला है सर, हम कुछ भी कर सकते हैं, लगा दो अपना ताकत सर। ध्यान देना बेटा, लगाना है दम, लाना है एग्जीबिशन, माहौल बनेगा, माहौल बनेगा और माहौल आप ही बना सकते हो। All the best, love you lot, take care. माहौल बनाइए सर, हमारी सारी दुआएं आपके लिए। माहौल, जय जय श्री राम बेटा, all the best, all the best, माहौल।